नमस्ते दोस्तों, कैसे हो? मैं अभिनय Learning Hub पर आपका welcome करता हूँ। जैसा कि आपको पता है, हमारा एक A to Z reasoning batch start हो चुका है और कुछ बच्चों को डाउट ये है, पहले मैं आपको डाउट क्लियर कर देता हूँ। कुछ का डाउट ये है कि सर इसमें सिलेबस किस टाइप से होगा, क्लासेस कब होगी, पीडीएफ कैसे मिलेंगी, तो वो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। अभी हमारी जब तक कुछ क्लासेस रिकॉर्डेड चल रही हैं तो उसकी टाइमिंग 2:30 पी एम है, दिन में 2:30 बजे क्लास उसकी मिलेगी आपको। और उसका लाइव जब क्लास होगी तो उसकी टाइमिंग मैं आपको बता दूंगा, चेंज रखेंगे कुछ, ठीक है। अब आते हैं, डाउट ये है कि पीडीएफ वगैरह कैसे मिलेंगी, पीडीएफ हिंदी में लाइए, इंग्लिश में लाइए, दोनों लैंग्वेज में आपको पीडीएफ मिलेगी। जैसे जैसे चैप्टर की लैंग्वेज होती है, जैसे नंबर सीरीज हुआ या कुछ चैप्टर ऐसे हुए जिनमें हिंदी की ज़रूरत नहीं है, किसी में इंग्लिश की ज़रूरत नहीं है, तो आपको दोनों लैंग्वेज में पीडीएफ मिलेंगी। Telegram चैनल और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से आप ग्रुप और चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएंगी। और पीडीएफ में सवाल पहले आपको वो होंगे जो मैं क्लास में करा रहा हूँ, उसके बाद कुछ सवाल उसमें ऐड होंगे जो नए आपको मिलेंगे, ठीक है। और अब सिलेबस पर आते हैं। सिलेबस में क्या है कि हम सबसे पहले बिल्कुल जो क्लास मैंने ली थी नंबर सीरीज की, वो आपको एक तरह से सवाल बताए थे कि इस किस तरह के सवाल हमें पढ़ने हैं जो कि पेपर में पूछे जाते हैं, तो वो एक इंट्रो क्लास थी। अब क्लास जो शुरू हुई है चैप्टर वाइज जो सिलेबस चलेगा अब आपका सीक्वेंस से, वो क्लॉक क्लास शुरू हो चुकी है, क्ला-, क्लॉक चैप्टर की पहली क्लास हो चुकी है, ये हमारी दूसरी क्लास है। उसके बाद जो जो चैप्टर होंगे पहले एक एक चैप्टर कंप्लीट कराया जाएगा, उसके बाद आपको उसकी पीडीएफ दी जाएगी, उसके बाद उसके आपके क्लासेस चलाई जाएंगी नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर की। पहले एक चैप्टर कंप्लीट होगा पूरा, उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर होगा, ठीक है। तो ये जो हमारा बैच है A to Z reasoning, इसकी पहली क्लास क्लॉक की हुई है, क्लॉक चैप्टर पहले कंप्लीट कराया जा रहा है, ठीक है। अब हम आते हैं इसकी सेकंड क्लास पे। एक क्लास इसकी हो चुकी थी। सेकंड क्लास में हम जो जो पढ़ेंगे वो आपको मैं साथ साथ बताता हूँ और पढ़ाता हूँ, ठीक है। बाकी आपको कोई भी डाउट नहीं आएगा, आप बड़े आराम से तसल्ली से चीज़ों को समझिए और पढ़िएगा कि आपको कैसे कैसे सवाल आते हैं पेपर में, सिर्फ मैं वैसी चीज़ें आपको कराऊंगा, ठीक है। कोई भी एक्स्ट्रा नहीं कि मैंने कुछ भी चीज़ करा दी, आसान करा दी, फिर आपसे आपको दिक्कत हो या आप लगेंगे टाइम वेस्ट हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं हम, सबसे पहले मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि हम नेक्स्ट क्लास में एंगल पढ़ेंगे कि एंगल में हमें कैसे कैसे सवाल करने हैं, ठीक है। अब जैसे एंगल में मैंने आपको बताया था कि हमने तीन एंगल आपको बताए थे, 0, 180 और 90 डिग्री, जो कि कितनी कितनी बार बनते थे वो सब मैंने आपको बताया था, ठीक है। अब अगर सवाल ये आता है कि सेकंड की सुई एक राउंड में पूरा राउंड लेते वक्त कितनी डिग्री एंगल बनाती है, या मिनट की सुई एक राउंड लगाने के बाद कितनी डिग्री एंगल बनाती है, या आवर की सुई कितनी राउंड लगाने पे कितनी डिग्री का एंगल बनाती है, ठीक है। अब मान लीजिए एक क्लॉक हमें दी हुई है, इसमें हमें पता है एक चीज़ हमें ये तो बिल्कुल रटी हुई है कि 3 बजे 90 डिग्री का एंगल बनता है, ठीक है भाई, इसमें किसी को डाउट नहीं है। जब आप ये बताओ, और इसके बीच में आवर कितने होते हैं, एक और दो, यानी यहाँ एक और दो लिखा होता है, यानी एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया। ठीक है, जब तीन गैप बीच में है और उनके यहाँ से लेके यहाँ तक का एंगल 90 डिग्री बनना है, यानी तीन गैप में एंगल कितना बनना है 90 डिग्री, तो एक गैप में कितना बनेगा भाई साहब, 30 डिग्री। यानी ये जो सेकंड फिगर में फिर मैंने आपको समझा है, ये मैंने आपको ये बताया है कि हर घंटे के बीच में, यानी ये जो सुई बनेगी यहाँ तक वो 30 डिग्री एंगल बनेगा, यहाँ पे भी 30 डिग्री होता है, यहाँ पे भी 30 डिग्री होता है। इसका कहने का मतलब ये नहीं कि आपका दो अगर घड़ी में बजना तो 30 डिग्री एंगल है, नहीं, हर आवर के बीच में मैंने आपको बताया, हर आवर का जो गैप है बीच में, जैसे 12 से 1, 1 से 2, 2 से 3, ये 30 30 डिग्री गैप पे होते हैं। ठीक है, फिर मैं आपको अभी लिखा हुआ जैसे क्या लिखा है, अगर मान लीजिए सेकंड की सुई 60 सेकंड में 360 डिग्री कोण बनाती है, इसमें आपको डाउट बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बहुत बेसिक चीज है ये। आप मुझे एक बात बताओ, अगर सेकंड की सुई 12 पे है, मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, सेकंड की सुई अगर 12 पे है, ठीक है, और वो यहाँ से घूम के आएगी पूरा राउंड लगा के, अगर वो पूरा राउंड लगा के आती है तो आपको पता है गोला कितने का है, 360 डिग्री का, और ये राउंड कितना लगा रही है, एक राउंड पे कितना टाइम होगा, सिर्फ 60 सेकंड, यानी एक मिनट लेगी। तो वही चीज मैंने आपको लिखी है यहाँ पे कि सेकंड की सुई 60 सेकंड में 360 डिग्री का कोण बनाती है, 60 सेकंड में 360 डिग्री, यानी एक सेकंड में कोण कितना बनाएगी, 6 सेकंड। अब आप सोचो जी हमें इसका यूज कहाँ करना है, वो यूज अभी आप सवाल में जब करेंगे तब आपको पता लगेगा इस चीज की क्या वैल्यू थी। सवाल डायरेक्ट भी आपसे पूछ सकता है कि एक राउंड पूरा करने पर सेकंड की सुई कितने डिग्री कोण बनाती है, तो आपका जवाब क्या होगा, 360 डिग्री, यानी 60 सेकंड में, यानी एक मिनट में 360 डिग्री, एक सेकंड में 6 डिग्री। ठीक है, और मैं बहुत आराम आराम से इसलिए पढ़ा रहा हूँ, किसी को ये ना लगे कि जी सर ने बहुत जल्दी पढ़ा दिया, हमारी समझ में नहीं आया, कुछ कहें कि इतने आराम से पढ़ाना जल्दी पढ़ाइएगा, नहीं, देखो मुझे सबको साथ लेते हुए चलना है, तो सबकी समझ में आना चाहिए, इतनी फास्ट भी नहीं पढ़ाऊंगा कि किसी बच्चे को दिक्कत हो। ठीक, अब आते हैं सेकंड पे। अब यही अगर मिनट के लिए होता तो देखो मिनट के लिए क्या है, अब जैसे क्लॉक में अगर मिनट की सुई पूरा राउंड लगाती है तो कितना टाइम राउंड टाइम लेती है वो, 60 मिनट लेगी। जैसे सेकंड की सुई 60 सेकंड ले रही थी, मिनट की सुई 60 मिनट लेगी, तो मिनट की सुई सेम है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है इसमें। मिनट की सुई 60 मिनट में 360 डिग्री का कोण बनाती है। कैसे, अब आप एक बार दिखा देता हूं आपको। जैसे ये 12 है यहाँ पे, यहाँ पे 6 है, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 9 है। अगर मान लीजिए यहाँ से मिनट की सुई चलती है पूरा, तो यहाँ पे आने में कितना टाइम लेगी? 60 मिनट लगेंगी। घंटे की सुई 12 पे अगर है तो वो एक पे आ जाएगी, यानी कि 60 मिनट में और 360 डिग्री कोण बनाएगी जब पूरा राउंड लगाएगी एक, तो 60 मिनट में 360 डिग्री, एक मिनट में 6 डिग्री मिनट की सुई। ये आपके लिए बहुत ध्यान देना है कि मिनट की सुई कितने डिग्री कोण बनाती है, सेकंड की सुई। सेकंड और मिनट में कोई डिफरेंस नहीं होता, डिफरेंस होता है आवर में। एक सेकंड में 6 डिग्री सेकंड की सुई, यहाँ पिछली स्लाइड में बताया था, एक मिनट में 6 डिग्री मिनट की सुई। अब आते हैं आवर की सुई पे। अच्छा, अब आप मुझे एक बात बताओ कि जब ये मिनट वाली सुई पूरा राउंड लगा के आई थी तो आवर की सुई 12 से 1 पे पहुँची थी, या मुझे एंगल बता सकते हैं कितना बनेगा? अभी स्लाइड में बताया था पिछली वाली में, 30 डिग्री, 30 डिग्री बनेगा। कब बनेगा? जब मिनट की सुई पूरा 60 मिन-, मिनट घूम लेगी, पूरा एक राउंड लगा लेगी। तो आवर की सुई 60 मिनट में 30 डिग्री कोण बनाती है। 60 मिनट में 30 डिग्री, एक मिनट में कितना बनाएगी? आधा डिग्री। अब इस पे आवर पे सवाल डायरेक्ट पूछ लेता आपसे, जैसे पेपर में बोलेगा कि अच्छा बताइए 40 मिनट में आवर की सुई कितने डिग्री कोण बनाएगी, तो आपको आवर वाले केस में क्या याद रखना है कि जो भी टाइम दिया गया है जस्ट उसका आधा एंगल बनेगा। एक मिनट में आधा डिग्री, 60 मिनट में 30 डिग्री, 40 मिनट में 20 डिग्री, 35 मिनट में 17.5 डिग्री। Our के केस में आपको जस्ट आधा कर देना है, ठीक है। बाकी मिनट और सेकंड में एक एक मिनट का याद रखिएगा 6 डिग्री, जिस हिसाब से उसने टाइम दिया उस हिसाब से उसकी मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। अब जैसे ये वाला सवाल है, आपको सवाल मैंने ये दिया कि 48 सेकंड में what angle is made by hand of minute in 48 second, यानी 48 सेकंड में आपको सवाल में क्या ध्यान देना है, सुई किसकी दी हुई है, मिनट की सुई कितने डिग्री का कोण बनाएगी। तो आपको अभी भी मैंने बताया कि मिनट की सुई एक मिनट में कितने डिग्री कोण बनाती है, 6 डिग्री। यहां सेकंड में पूछा है उसने, यानी 60 सेकंड में लिख सकता हूं एक मिनट को, कितना हो गया 6 डिग्री। कितना हिस्सा है इसका, 10वां हिस्सा। 48 सेकंड में कितना बनेगा, 4.8 डिग्री का कोण। बस A is the right answer. कोई डाउट इसमें नहीं होना चाहिए, इतना आसान सवाल था। यानी आपको सवाल में क्या ध्यान देना है, सुई किसकी दी हुई है, मिनट की, आवर की या सेकंड की, ठीक है। तो 48 सेकंड में पूछा था, हमें पता है एक मिनट में मिनट की सुई 6 डिग्री कोण बनाती है, यानी एक मिनट को 60 सेकंड लिख सकता हूँ, 6 डिग्री हो गया। 48 सेकंड का पूछा था, 10वां हिस्सा था इसका, ये भी इसका 10वां हिस्सा हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट सवाल पे।
सवाल दूसरा आपको ये दिया गया है कि 28 मिनट में आवर की सुई कितने डिग्री का कोण बनाएगी। What angle is made by hand of hour in 28 minute. इसमें देखो क्या सब, सबसे पहले क्या ध्यान देना आपको, सुई किसकी है, घंटे की, आवर की सुई। 28 मिनट टाइम है और कितने डिग्री का कोण पूछा है। यानी आपको मैंने क्या बताया था कि आवर की सुई दे रखी है तो वो एक मिनट में कितने डिग्री कोण बनाती है। एक बार आप इसको खुद ट्राई करो, क्योंकि एक सवाल मैंने आपको बता दिया, आसान था, ठीक डायरेक्ट ही कर दिया वो कुछ बच्चों ने। तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि आवर की सुई में जस्ट आधा एंगल होता है, जितना टाइम है उसका आधा डिग्री एंगल होगा। 28 मिनट दे रखी है तो 28 मिनट में कितना बनेगा, 14 degree. C is the right answer. किसी किसी को डाउट ना हो, मैं कभी चार को ऐसे लिखता हूँ, कभी ऐसे लिखता हूँ, एक ही बात है, ठीक है। अब आते हैं सवाल तीन पे। सवाल तीन, क्लॉक चैप्टर के बाद हम नंबर सीरीज का चैप्टर शुरू करेंगे और उसमें कई क्लासेस लगेंगी। बहुत आराम से उस चैप्टर को बहुत अच्छे से बहुत सवाल उसमें करेंगे, ठीक है, क्योंकि number series, missing number, number analogy में बहुत आपकी दिक्कतें, डाउट आते हैं। सवाल तीन भाई साहब आपसे क्या कहता है कि what angle is made by hand of second. इसमें सेकंड की सुई दे रखी है और टाइम है तीन मिनट, यानी तीन मिनट में सेकंड की सुई कितना डिग्री कोण बनाती है। तीन मिनट में सेकंड की सुई कितने डिग्री कोण बनाती है। सवाल तीन, पहले मिनट का सवाल करा हमने, दूसरा आवर का सवाल किया, तीसरा सेकंड का सवाल है। पहली वाली में आपको बात याद होगी, अभी बताई थी मैंने कि सेकंड की सुई जब पूरा राउंड लगा लेती है, पूरा जब राउंड लगाती है तो उसको टाइम कितना लगता है, सिर्फ एक मिनट, यानी साठ सेकंड का वक्त उसको लगता है और वो उसको बोलते हैं हम एक मिनट। यानी सेकंड की सुई एक मिनट में कितना कोण बनाती है, पूरा राउंड जब लगाएगी तो 360 डिग्री। ये गोला 360 डिग्री का ही होता है ना, कोई डाउट इसमें? ठीक है, 360 डिग्री। तीन मिनट में उसने पूछा है, तीन गुना है, यहाँ भी आप तीन गुना कर दो, छत्तीस या एक सौ आठ और जीरो ऑलरेडी है, यानी एक हज़ार अस्सी डिग्री।
ऐसे सवाल आपसे पेपर में बिल्कुल पूछे जाते हैं, यानी तीन सवाल इस पे बने, तीनों मैंने आपको बता दिए कि अगर सेकंड की सुई का पूछा है कि यार बताइए तीन मिनट में सेकंड की सुई कितने डिग्री कोण बनाएगी, पीछे सवाल है तीन मिनट में कितना दिया उसने, एक हज़ार अस्सी डिग्री। हो सकता है कल को आपसे पाँच मिनट में पूछ ले, या पूछे आपसे अच्छा बताइए चार घंटे में आवर की सुई कितने डिग्री कोण बनाएगी, जस्ट आपको आधा कर देना है उसका, ठीक है। या आपसे पूछे मिनट की सुई कितने समय में कितने डिग्री कोण बनाएगी, तो ये तीनों टाइप के सवाल हमारे इसमें बनते हैं। तीनों आपने देख लिए किस तरह आपको करनी है। ये बात आपको याद रखनी है, रटना नहीं है कुछ भी। जैसे मैंने आपको बताया कि जब पूरी सेकंड की सुई घूमती है एक मिनट लेती है तीन सौ साठ डिग्री, मिनट की सुई घूमती है साठ मिनट में तीन सौ साठ डिग्री, और जब मिनट की सुई पूरे राउंड घूमती है तो उसमें आवर की सुई सिर्फ एक गैप चलती है, जो मैंने बताया था तीन गैप है, जैसे बारह और तीन के बीच में, तो एक गैप में थर्टी डिग्री एंगल बनता है, ठीक है। अब क्या है इसमें, अच्छा अब देखो एक हमारे सवाल बनते हैं, ये मैं आपको डायरेक्ट फॉर्मूले से बताऊंगा क्योंकि अगर मैं आपको तरीका समझाने लग गया तो तरीका थोड़ा इसका लंबा है और उसमें आप भूल सकते हैं और ना सवाल उससे कर पाएंगे। सवाल ये बनता है पेपर में कि आपको ना टाइम दे रखा होगा, कुछ भी कुछ भी टाइम वो दे सकता है, कुछ भी टाइम दे सकता है। मान लीजिए उसने बोल दिया कि दो बज के तीस मिनट हो रहे हैं, या अच्छा तीन बज रहे हैं, तीन बजा दिए उसने, तो इसमें टाइम दे रखा होता है आपको, टाइम is given, यानी टाइम दिया है। जिनको भाई हिंदी में दिक्कत है, मुझे तो थोड़ी ये समस्या आती है कि बच्चे सर हिंदी में लाइएगा, ठीक है, नॉर्मल बात तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तो आप खुद भी समझ सकते हैं। वैसे जो लैंग्वेज होगी मैं हिंदी में लाऊंगा, सवाल किया इंग्लिश में भी लाऊंगा, लेकिन यार आप तैयारी कर रहे हो कंपटीशन लेवल की, आपकी अंग्रेजी इतनी वीक है तो आप पेपर में अंग्रेजी कैसे कर पाओगे? या इंग्लिश को भी अंग्रेजी बोल के कराते हो, हिंदी में बोल दी अंग्रेजी हो गई। थोड़ा सा आपको उसके लिए पढ़ना पड़ेगा। इतनी normal time equal to given दिया है, बताइए मैं नंबर सीरीज की क्लास कराई, उसमें कुछ बच्चों के सर वो सवाल हिंदी में लिखवाइए, फाइंड द मिसिंग नंबर, लुप्त संख्या ज्ञात करें, उसमें क्या हिंदी होनी चाहिए थी, लुप्त संख्या ज्ञात करें। कोई नहीं, अगर आपकी समस्या है तो मैं आगे से उनमें भी हिंदी लिख के लाऊंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको कोई भी समस्या आए, ठीक है। और उसने एंगल पूछा, यानी एंगल मतलब होता है कोण, ठीक है, टाइम मतलब समय। अगर आपको सवाल में समय दिया है और उसने कोण पूछा है तो आपको एक छोटा सा फॉर्मूला याद रखना है, ये वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इससे आपका सवाल जो एग्जैक्ट ऑप्शन होगा वो आपका आंसर मैच करेगा। ए मतलब होता है एंगल, एच मतलब आवर और एम मतलब होगा मिनट।
Angle equal to H into thirty minus eleven M बटे दो। अगर हमें समय दिया है, एंगल पूछा तो क्या फॉर्मूला है? ए इक्वल टू एच गुणा तीस माइनस इलेवन एम बटे टू, ठीक है। ये आपको फॉर्मूला याद रखना है। अब इस पर सवाल कैसा बनता है वो सवाल देखिएगा आप, ठीक है। देखो जितनी थ्योरी जिस चैप्टर में होगी मैं सारी कराऊंगा, आप ये मत सोचना कि इसमें आपने थ्योरी नहीं कराई। जितनी आपकी थ्योरी बनेगी जिस चैप्टर में वो सारी आपको कराऊंगा, उसके बाद ही आपको सवाल कराऊंगा मैं, ठीक है। सवाल इस पर ये बनता है पहला, What angle is made at 10:25 AM। अगर घड़ी में दस बजकर पच्चीस मिनट का समय हो रहा है तो बताइए उस वक्त कितने डिग्री का कोण बन रहा होगा। देखो आप घड़ी लेके बैठ सकते हो और घड़ी में दस बज के पच्चीस मिनट बजा भी सकते हो, लेकिन क्या आप घड़ी में देख के उससे एंगल बता पाओगे? एग्जैक्ट क्या एंगल बनेगा? एग्जैक्ट आप आंसर नहीं बता पाएंगे। यहाँ 197.5 डिग्री है, 180 डिग्री है, 210 डिग्री और 142.5 डिग्री है। इन सवालों में तुक्का भी नहीं चलता और तुक्का वैसे भी एग्जाम में कभी कामयाब होता नहीं है, आपको सवाल करना पड़ेगा। देखो अब मैं इस सवाल को बताता हूँ, ज़्यादा वक्त ना देते हुए आपको। मैंने अभी आपको क्या फॉर्मूला बताया कि A इक्वल टू एंगल पूछा था उसने हमसे, मैंने A लिख दिया, H गुणा तीस माइनस इलेवन एम बट्टे दो, यही था। जो जो काम की चीज़ें सिर्फ वही बता रहा हूँ, इसमें ये नहीं कि ज़्यादा चीज़ आपको बताऊं। एंगल पूछा है, एच क्या दे रखा है, एच मतलब मैंने आपको बताया था आवर, आवर मतलब 10 दे रखा है, 10 इंटू थर्टी माइनस इलेवन, एम कितना है 25 बटे दो, ठीक है। आप इसकी गुणा करोगे 300 माइनस पच्चीस यानी ढाई सौ और पच्चीस और दो सौ पचहत्तर बटे दो, यानी ये आ जाएगा आपका 300 में से जब आप माइनस करोगे क्या एक सौ सैंतीस पॉइंट फाइव। अब जब आप इसको इसमें से माइनस करोगे तो कितना आंसर आएगा आपका 140, नहीं तीन सौ, अच्छा 300 आ गया, यानी 300 में से आपका आ गया 197.5 डिग्री, एक सौ सैंतीस किया 200, ठीक है। A is the right answer, 197.5 degree. ठीक है भाई, क्लियर हुआ आपको सवाल? ठीक है, नहीं समझ में आया कोई नहीं, मैं बता देता हूँ दोबारा, क्योंकि ना आपको इसलिए समझ में नहीं आया क्योंकि यहाँ ऑप्शन जो दे रखा था वो है ही नहीं।
क्योंकि 197 आएगा ही नहीं है। जब आपने घटाया इसको तो यहाँ पे पता क्या आएगा, एक सौ बासठ पॉइंट पाँच आएगा, एक सौ बासठ पॉइंट पाँच, जो कि आपके ऑप्शन में है ही नहीं। एक दिख रहा है नीचे, हाँ, एक सौ बासठ पॉइंट पाँच डिग्री तो आपके ऑप्शन में है ही नहीं। तब आपको क्या करना है, फिर आपको 360 में से, क्योंकि टोटल एंगल कितना है 360, ये आपको माइनस करना है इसमें से, तब आपका आंसर आएगा कितना, पाँच, नौ में से दो गए सात और पंद्रह में से छः गए नौ, और ये आपका आ गया दो में से एक गया एक, एक सौ सत्तानवे पॉइंट पाँच डिग्री। वो यहाँ थोड़ा माइनस दिक्कत हो गई थी कैलकुलेशन में। अब आपको समझ में आया ना, 300 माइनस दो सौ पचहत्तर बट्टे दो, यानी 300 में से मैंने एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच माइनस किए, यहाँ आपका क्या आ गया एक सौ बासठ पॉइंट पाँच। अगर आपका ये ऑप्शन में है तब तो आपको ऑप्शन टिक करना है, ठीक है, और अगर आपके ऑप्शन में नहीं है तब आपको क्या करना है, फिर 360 में से ये माइनस करना है, तब आपका एंगल जो आया निकल के क्या है 197.5 डिग्री, जो कि हमें ए ऑप्शन दे रखा था। अब इसको फॉर्मूले से करने में कोई दिक्कत नहीं और एग्जैक्ट आंसर भी आ गया जो कि हमें ऑप्शन में दिया हुआ था, ठीक है। अब चलते हैं इसके दूसरे सवाल पे। देखो भाई, आपको ये ध्यान से समझने है, फॉर्मूला याद करना पड़ेगा क्योंकि ये पेपर में सवाल पूछे जाते हैं आपके। अब ये तो है नहीं कि नहीं जी मैं फॉर्मूला याद ही नहीं करूँगा, मैं तो ऐसे ही करके आऊँगा, तो ये फिर आपका आंसर ठीक नहीं होगा। कुछ चीज़ों के फॉर्मूले आपको याद रखने पड़ते हैं, मैथ में भी तो आप कितने याद रखते हो। सवाल ये तो बहुत आसान है, इसमें तो आपको बिल्कुल दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। What angle is made at 11 o'clock, इसमें मैं आपको कुछ बताऊंगा भी डायरेक्ट। आपको मैंने बताया कि जब एंगल आपकी घड़ी बिल्कुल 12 के पास में एक सुई है मिनट की, देखो ये 9 था आपका, ये 12 था, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 11 है, सिर्फ इतना ही लिख रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे 6 है। अब अच्छा मुझे आप एक बार बताओ, मैंने आपको बताया था कि 12 से 3 के बीच में 90 डिग्री का कोण बनता है। आपको फिर दूसरी बात भी बताई थी कि हर आवर के बीच में 30 डिग्री एंगल है, ये नहीं कि आप बोलो 2 बजे भी 30 डिग्री कोण बनेगा, नहीं, 1 बजे बनेगा। क्यों? क्योंकि मिनट की सुई यहाँ पे खड़ी है बिल्कुल, ठीक है, यहां से हमारा क्या बन जाएगा ये 30 डिग्री। एक तो बनेगा 1 बजे 30 डिग्री का, एक बन जाएगा आपका कितने बजे, 11 बजे। तो 11 बजे उसने हमसे पूछा है 11 बजे कितने डिग्री कोण बनेगा, 30 डिग्री। इसमें आपको कोई याद नहीं रखना फॉर्मूला, सिंपल टिक करना कितना, 30 डिग्री। 2 बजे क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि 2 पे सुई यहाँ पे होगी और मिनट की तब भी 12 पे होगी, तो फिर तुम्हें 30 बनेगा। क्लियर हुआ? ठीक है, यानी क्या आपका आंसर आ गया 30 डिग्री। इसमें आपको कोई यूज नहीं करना फॉर्मूले का, डायरेक्ट टिक। अब आते हैं सवाल 3 पे।
कुछ बच्चों को डाउट था कि सवाल थोड़ा बड़े रखा करो, इसलिए मैं थोड़े बड़े रख रहा हूँ फ़ोन, छोटा नहीं कर रहा स्लाइड को, ठीक है। सवाल छः क्या है? What angle is made at nine fifteen, नौ बजकर पंद्रह मिनट अगर घड़ी में समय दिया हुआ है तो कितने डिग्री का कोण बनेगा? देखो ये बहुत आसान आसान सवाल है, कोई इतने टिपिकल सवाल नहीं है। मैं नहीं मानता टिपिकल है, हो सकता है कुछ को टिपिकल लग रही हो बच्चों को, तो वो आपको थोड़े थोड़े ध्यान से समझो, फॉर्मूला याद रखो, निकालना क्लास के बाद दोबारा सॉल्व करना, आपकी भी समझ में आ जाएंगे, ठीक है। बताओ भाई क्या आंसर है इसका? नौ बजकर पंद्रह मिनट पर कितने डिग्री का कोण बनेगा? चलो मैं बता देता हूँ। देखो नौ पंद्रह, क्या मैंने फॉर्मूला बताया था आपको? ए इक्वल टू एच गुणा तीस माइनस इलेवन एम बटे दो, ठीक है। एच कितना है हमारा, आवर का टाइम जो क्या है नौ गुणा तीस माइनस इलेवन, एम कितनी है पंद्रह बटे दो, तीस निम्मा दो सौ सत्तर माइनस पंद्रह ग्यारह, पंद्रह नाइन डेढ़ सौ और पंद्रह और एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ बटे दो, यानी दो सौ सत्तर में से अगर मैं, ये आ गया आपका बयासी पॉइंट पाँच, अगर दो सौ सत्तर में से बयासी पॉइंट पाँच माइनस कर दूं तो कितना आंसर बनेगा इसका? One eighty seven point five degree, यही बनेगा ना। दस में से पाँच के पाँच, नौ में से दो के सात और लास्ट में सात एक ही ऑप्शन में दे रखा था सी में, one eighty seven one five. अगर आपका one eighty seven point five degree है ये ऑप्शन में नहीं होता तब आप क्या करते, फिर इसको आप तीन सौ साठ में से माइनस करते one eighty seven point five, फिर जो ऑप्शन बनता क्या बनता, पाँच, नौ में सात के दो, पंद्रह में से आठ गए सात, फिर आपका बनता एक और आंसर क्या, एक सौ बहत्तर पॉइंट पाँच, ठीक है। दोनों आंसर इसके ठीक है, जो भी आपके ऑप्शन में दिया गया हो। पॉइंट क्लियर है, दिख रहा है सबको बराबर, कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी को कोई भी समस्या हो तो वो अपनी एडवाइस राय दे सकता है, उसकी बिल्कुल जो भी बात सत्य हो सही होगी उसको फॉलो किया जाएगा, ठीक है। सवाल नंबर अब आते हैं हम सात पे। अच्छा ये थोड़ा सा सवाल अलग है, थोड़ा आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा कि सवाल आखिर कहना क्या चाह रहा है।
What exterior angle is made at 9:25 o'clock. अगर घड़ी में नौ बजकर पच्चीस मिनट का समय है तो कितने डिग्री का बाह्य कोण बनेगा? बाह्य कोण बनेगा। सवाल आप ध्यान से समझना और सुनना और फिर आप उसको करो। कुछ नहीं, ज़्यादा लंबा सवाल तो है ही नहीं यार, आपको सीधा फॉर्मूला लगाना है। क्या करना है, मैंने क्या बताया फॉर्मूला, फिर यहाँ भी एक बार और लिख देता हूँ जिससे कि अगर बार बार जितनी बार लिखोगे आपको याद ही होगा। एच गुणा तीस माइनस ग्यारह एम बटे एच गुणा तीस था ये, माइनस इलेवन एम बटे दो, यहाँ पे दो है, ठीक है। अब देखो यानी क्या बताया मैंने, एच कितना है नौ गुणा तीस माइनस इलेवन, एम कितना है पच्चीस बटे दो, ठीक है। तीस निम्मा दो सौ सत्तर माइनस पच्चीस एकम पच्चीस और पच्चीस और जोड़ दो आप, कितना आ गया दो सौ पिचहत्तर बटे दो। यानी अगर मैं दो सौ सत्तर में से एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच डिग्री अगर माइनस करता हूँ तो क्या बनेगा भाई साहब, एक सौ सैंतीस, एक सौ बत्तीस पॉइंट पाँच डिग्री, एक सौ बत्तीस पॉइंट पाँच डिग्री दिख रहा है, ठीक है, एक सौ बत्तीस पॉइंट पाँच। देखो आपको डी ऑप्शन दिया गया है, तो आप जल्दीबाजी में जिन्होंने सवाल ध्यान से नहीं पढ़ा होगा वो एक सौ बत्तीस पॉइंट पाँच पे टिक कर सकते हैं, one thirty two point five degree. लेकिन सवाल ने आपसे क्या बोला है, हमें क्या निकालना है, एक्सटीरियर एंगल, बाह्य कोण। बाह्य कोण मतलब जो बड़ा वाला एंगल होगा, जो दो आंसर आपके निकल के आ रहे हैं, दो जो कोण निकल के आ रहे हैं, उनमें जो बड़ा वाला एंगल होगा उसको बोलेंगे बाह्य कोण, एक्सटीरियर एंगल। और जो कम एंगल होगा, जिसकी वैल्यू कम होगी, वो होगा आपका इंटीरियर एंगल, ठीक है। अब अगर मैं, अब मुझे बाह्य कोण निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा कि मुझे 360 में से एक सौ बत्तीस पॉइंट पाँच माइनस करना पड़ेगा, यानी 10 में से 5 गए 5, 9 में से 2 गए 7, 5 में से 3 गए 2 और 3 में से 1 गया 2, यानी दूसरा आंसर क्या आ गया आपका, मैं यहाँ पे स्लैश लगा के लिख देता हूँ, दो सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच डिग्री, यानी कौन सा आंसर है, बी।
इसमें अगर सवाल ने बोला है कि एक्सटीरियर एंगल या इंटीरियर एंगल, तब वो दोनों आंसर आपको देगा ऑप्शन में, इधर भी दे सकता है चाहे इधर दे सकता है चाहे इधर दे सकता है, यानी दो जो एंगल निकल के आएंगे वो दोनों ऑप्शन में देगा आपको। फिर कौन सा डिसाइड करना है कि सवाल ने पूछा क्या है, एक्सटीरियर या इंटीरियर। और अगर आपका एक ही आंसर दिया हुआ है ऑप्शन में तो फिर आपको नहीं ध्यान देना क्या है, जो भी आपका आंसर निकल गया हो सकता है डायरेक्ट भी दे सकता है 132.5, या हो सकता है ऑप्शन में होता है 227.5, फिर एक ही ऑप्शन देगा कोई भी। ठीक है, सवाल क्लियर हुआ, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है, कोई समस्या नहीं है। ठीक, अब आते हैं हम आगे। यानी इसमें जो मैंने आपको सवाल कराए कि हमें अगर टाइम दे रखा है और एंगल उसने पूछा है तो ये टाइप के सवाल बनते हैं। इसमें कुछ और सवाल होंगे वो भी दे दूंगा मैं आपको, करा दूंगा, क्योंकि अगर टाइम कुछ भी दे रखा हो, बस अगर आपको ये वाला फॉर्मूला याद है तो आप सीधे उसमें लगाओ, उसको वैल्यू पुट करो और कैलकुलेशन आपको थोड़ी सी करनी पड़ेगी, उसके बाद आपका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, इसमें जो दूसरे टाइप के सवाल बनते हैं वो क्या बनते हैं, अब वो क्लियर हुआ ना कि अगर आपको टाइम दिया और एंगल पूछा है तो। अब एक ये बनते हैं कि अगर एंगल दिया हुआ और टाइम पूछा है, अगर आपको एंगल दिया हुआ और टाइम पूछा है, यहां भी देख लो आप, यहां आपको एंगल मतलब कोण दिया हुआ है, ओहो हो, यानी इसका मतलब क्या है आपका कोण, इसका मतलब है दिया है, सवाल में दिया है, टाइम यानी समय आपसे पूछा है। तो इसमें क्या फॉर्मूला है, टाइम पूछा ना, टी लिखा है, इसको आपको याद उसी वाले फॉर्मूला का बस पलट दिया है, टी इक्वल टू दो बट्टे ग्यारह, फिर ब्रैकेट में लिखा है एच गुणा तीस माइनस प्लस ए, क्योंकि एंगल में माइनस प्लस कुछ भी हो हमें पॉजिटिव वैल्यू लेके आनी है, इसलिए दोनों साइन लगाए हुए हैं। तो क्या फॉर्मूला एक बार मैं लिख के आपको बता देता हूँ, टी इक्वल टू दो बट्टे ग्यारह, आपको याद रखना है दो बट्टे ग्यारह, ब्रैकेट लगाओ आप एच गुणा तीस और माइनस प्लस ए मतलब एंगल जो दिया हुआ है, ये आपको वैल्यू पुट करनी है और तुरंत सवाल होगा। आप देखो खुद सवाल आपको अगर क्या दिया हुआ है, सवाल आपको दिया गया है, यहाँ पे डिग्री नहीं आएगा ये क्योंकि समय है, यहाँ पे डिग्री नहीं आएगा, ठीक है, हटा लो इसको। अब तीन बजे के बाद कितने बजे 135 डिग्री का कोण बनेगा, ये आप सोचो कि अगर आपको फॉर्मूला ना पता हो तो क्या आप बता पाएंगे तीन बजे के बाद कितने बजे 135 डिग्री का कोण बनेगा। तो आप फॉर्मूला लगाओ और सीधे टिक करो और तुरंत आपका आंसर आएगा।
तीन बजे के बाद कितने बजे 135 डिग्री का कोण बनेगा? देखो क्या फॉर्मूला लिखवाया था मैंने अभी, दो बट्टे ग्यारह एच गुणा तीस और minus plus A T equal to, ठीक है, तीन बजे के बाद, यानी पहले तो दो बट्टे ग्यारह लगाओ आप, दो बट्टे ग्यारह, एच कितना है, एच वही आएगा जो आवर है, गुणा तीस माइनस प्लस ए कितना दे रखा है आपको, ये मतलब एंगल कोण 135 डिग्री। अब आपको ये सॉल्व करना है, दो बट्टे ग्यारह। अब आप डायरेक्ट ब्रैकेट लगा के ना टाइम वेस्ट करो, आप सीधे गुणा का साइन लगाओ तो दो बट्टे ग्यारह में गुणा होगी। एक बार तो वैल्यू लेके आओ माइनस वाली बाहर, एक बार लेके आओ प्लस वाली। अगर तीस या नब्बे में से एक सौ पैंतीस के माइनस का पैंतालीस, और एक बार क्या आएगा आपका दो बट्टे ग्यारह गुणा नब्बे और एक सौ पैंतीस कितने हो गए दो सौ पच्चीस, भाई नब्बे और एक सौ पैंतीस दो सौ पच्चीस हो गए। अब देखो यहाँ पे आ चुकी है आपकी नेगेटिव वैल्यू, आप इसको काट दो, ठीक। अब करनी कौन सी आपको सॉल्व, पॉजिटिव वाली, यानी इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ दो सौ पच्चीस दूनी साढ़े चार सौ बटे ग्यारह, दिख रहा है। अब अगर आप चार साढ़े चार सौ में इधर आ जाता हूँ, साढ़े चार सौ में ग्यारह से भाग दो कितना जाएगा, ग्यारह चौक चौवालीस, चालीस बार गया कंप्लीट, और दस बट्टे ग्यारह आपका रिमाइंडर, दस बचा रिमाइंडर कम बटे ग्यारह, ठीक है। अब चालीस से दस बट्टे ग्यारह आ गया, लेकिन पूछा क्या था उसने तीन बजे के बाद, तो आप शुरू में तीन और चिपका दो, तीन बजकर चालीस से दस बट्टे ग्यारह मिनट पर एक सौ पैंतीस डिग्री के कोण बनेगा। D is the right answer. देखो जो भी जिस एग्जाम की तैयारी कर रहा है, ऐसा नहीं है क्लॉक के सवाल नहीं आते, हर किसी एग्जाम में क्लॉक से सवाल पूछे जाते हैं और किसी भी एग्जाम में कभी भी कोई भी सवाल पूछ सकता है। तो मैंने आपको बताया था कि आपको तैयारी कैसी करके चलनी है, पूरी तैयारी करके चलनी है, यानी कोई भी चैप्टर कोई भी सवाल ऐसा नहीं छोड़ना कि यार इसमें से सवाल नहीं आते या ये तो मैं कर लूँगा, कॉन्फिडेंस में ज़्यादा हो, पता लगता पेपर में ऐसा सवाल आया वहाँ आपकी बत्ती गोल हो गई, ठीक है। मतलब तो आपको पूरी तैयारी करके चलना है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, और पूरा अच्छे से करके चलना है कि अगर उस चैप्टर में से कोई भी सवाल अगर आपके पेपर में आ गया तो आप उसको ऐसा ना हो कर नहीं पाए, ठीक है। तो इसलिए मैं सारे चैप्टर सारे सवाल कराऊंगा, कोई भी जिसकी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है उसका कोई भी चैप्टर ना छूटे, ठीक है। अब आते हैं हम सवाल नंबर नौ पे, इसी का दूसरा सवाल लेते हैं एक।
दूसरे सवाल में क्या है, इसने टाइम चेंज कर दिया यहाँ पे। टाइम कुछ भी दे सकता है वो, और एंगल भी कुछ भी दे सकता है, बस आपको फॉर्मूला याद रखना और जो जो उसने वैल्यू पुट करनी है वहाँ पुट कर दो। सवाल ये है कि अगर घड़ी में पाँच बजे के बाद उसने पूछा है और कितनी डिग्री एंगल, चौबीस डिग्री एंगल, पाँच बजे के बाद कितने बजे चौबीस डिग्री का कोण बनेगा। आप इसको ट्राई करो क्योंकि काफ़ी सवाल मैंने बता दिया आपको। अब मुझे बताओ आप इसका एग्जैक्ट आंसर क्या आएगा। कर लिया होगा आप तो। देखो पाँच बजे के बाद क्या फॉर्मूला बताया था, दो बट्टे ग्यारह एच गुणा तीस माइनस प्लस ए, ठीक है, यानी दो बट्टे ग्यारह आप यहाँ पे लिखो, एच कितना दे रखा है आपको पाँच इंटू थर्टी माइनस प्लस, यहाँ पे दोनों साइन आएंगे और एंगल कितना है चौबीस डिग्री। यानी अब आपको सॉल्व करना है सिंपल, दो बट्टे ग्यारह, डेढ़ सौ में से चौबीस के कितना आ गया, गुणा करके आप एक सौ छब्बीस कर दो, ठीक है, और फिर एक बार आप जोड़ लो, दो बट्टे ग्यारह एक डेढ़ सौ पाँच तीस, डेढ़ सौ प्लस चौबीस एक सौ चौहत्तर, यहाँ आपके दो आंसर आएंगे। पिछले सवाल में भी दो आंसर आते हैं, वहां पर नेगेटिव वैल्यू थी। एक सौ छब्बीस दूनी कितना आ गया आपका दो सौ बावन बट्टे ग्यारह, और एक सौ चौहत्तर दूनी कितना आ गया दो चौक आठ, दो सत्ते चौदह, दो एकम दो और एक तीन, तीन सौ अड़तालीस बट्टे ग्यारह। बस अब आपको कुछ नहीं करना, दोनों सॉल्व कर लेने हैं। मैं बता देता हूँ, ग्यारह दूनी बाईस, इसको इधर करता हूँ, ग्यारह दूनी बाईस बचा कितना तीन, ग्यारह दूनी बाईस, बाईस सही दस बट्टे ग्यारह, ठीक है, बाईस सही दस बट्टे ग्यारह आ गया। यहाँ पे कितना आ जाएगा, इसको इधर करता हूँ, ग्यारह तिया तैतीस बचा अठारह, सात बट्टे ग्यारह, ठीक है। पाँच बजे के बाद पूछा था उसने, अब क्या करना है आपको, शुरू में पाँच चुपका देना है बस, पाँच बाईस, यहाँ पर आपको क्या आ जाएगा पाँच इकतीस। तो कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है? पाँच इकतीस सात बट्टे ग्यारह। अब देखो इस सवाल के दो आंसर हैं, एक तो पाँच बजकर बाईस से दस बट्टे ग्यारह मिनट पर चौबीस डिग्री कोण बनेगा, और एक पाँच बजकर इकतीस मिनट सात बट्टे ग्यारह मिनट पर चौबीस डिग्री का कोण बनेगा। इसमें वही वाला सवाल है जैसे पिछले कॉन्सेप्ट में हमारे क्या था, दो आंसर बनते हैं, जो ऑप्शन में दे रखा होगा उसको आपको टिक करना है, या फिर अगर दोनों ऑप्शन में दिए गए हैं तब सवाल में क्या बोलेगा कि पहली बार कौन सा, पहली बार कितने बजे बनेगा या दूसरी बार कितने बजे बनेगा। अगर इस सवाल में आपसे बोलता कि पाँच बजे के बाद पहली बार कितने बजे चौबीस डिग्री का कोण बनेगा, तो आप देखो पहली बार का मतलब जो टाइम कम होगा, यानी पाँच बजकर बाईस से दस बट्टे ग्यारह मिनट पहले होगा, या पाँच बजकर इकतीस से सात बट्टे ग्यारह मिनट पहले होगा। क्या जवाब होगा भाई? पहले तो यही आएगा पाँच बाईस दस बट्टे ग्यारह, तो इस पे पहली बार और इस पे दूसरी बार। ठीक है, अब आते हैं इसके नेक्स्ट सवाल पे। सवाल नंबर आते हैं हम दस। दस नंबर सवाल क्या बोलता है आपसे कि after seven o'clock at what time angle of hundred degree made first time. इसने बोल दिया जो मैंने आपसे बोला अभी कि पहली बार और दूसरी बार पूछता है, तो इसने बोला है सात बजे के बाद पहली बार सौ डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा। यानी इसमें दोनों आंसर आपके दिए होंगे ऑप्शन में। आप बहुत आराम से मन लगा के ध्यान से पढ़िएगा, चाहे कोई भी आपका चैप्टर चल रहा हो, सारे चैप्टर को पहले क्लास में आप पढ़ें आराम से, उसके बाद क्लास में जो सवाल हुए हैं अगर आपको थोड़े लगता है कि एक बार में नहीं क्लियर हो आप दोबारा उसको रिवाइज करिएगा, पढ़िएगा ज़रूर, क्योंकि जब तक आप मन लगा के ध्यान से चीज़ों को समझेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, तो फिर आपके साथ दिक्कतें आएंगी एग्जाम में। अब देखो सात बजे के बाद पहली बार सौ डिग्री का कोण, क्या फॉर्मूला बताया था? बार बार आपको लिख के बता रहा हूँ, आपको बार बार लिखने की जरूरत फिर ना पड़े या याद हो जाए। दो बट्टे ग्यारह एच गुणा तीस माइनस प्लस ए, ठीक है, यानी दो बट्टे ग्यारह मैंने यहाँ लिखा, एच सात यानी hour into thirty minus plus angle कितना है सौ डिग्री दो बट्टे ग्यारह, आप गुणा लगाओ डायरेक्ट आप, तीस सत्ते दो सौ दस में से सौ गए एक सौ दस, फिर दो बट्टे ग्यारह लिखो आप, तीस सत्ते दो सौ दस प्लस सौ करोगे फिर आप तीन सौ दस, यानी यहाँ पे तो आपका आ गया दो सौ बीस बटे ग्यारह, यहाँ पे आपका आ गया छह सौ बीस बटे ग्यारह। अब जब आप इसको डिवाइड करोगे तो यहाँ पे तो आपका भैया सिंपल आ जाएगा कितना, बीस, क्योंकि ग्यारह दूनी बाईस और जीरो आ गया, ठीक है। यहाँ पे आप डिवाइड करोगे, यहाँ पे इधर लिख देता हूँ, या ग्यारह से भाग करोगे बासठ में, यानी ग्यारह में पंजे पचपन, बचा कितना सात, सात और जीरो सत्तर हो गया, फिर ग्यारह छक्के छियासठ, रिमाइंडर कितना बचा चार, चार बट्टे ग्यारह। पूछा कितने बजे उसने, सात बजे के बाद, यहाँ आप सात लगा दो और यहाँ बीस आया था यहाँ पे सात लगा दो, सात बीस और सात छप्पन चार बट्टे ग्यारह। अब दो आंसर आपके निकल के आए, दोनों आपके ऑप्शन में अवेलेबल हैं ए और बी। लेकिन फिर हम सवाल में देखेंगे कि इसने पूछा क्या है। इसने बोला आपसे ये रहा फर्स्ट टाइम, इंग्लिश वालों के लिए भैया फर्स्ट टाइम और हिंदी वालों के लिए पहली बार। तो पहली बार सात बीस पे बनेगा या सात बज के छप्पन मिनट चार, छप्पन से चार बट्टे ग्यारह मिनट पे बनेगा, बताओ आप खुद। तो पहली बार बनेगा कितने बजे, सात बजकर बीस मिनट पर, सौ डिग्री का कोण। और अगर दूसरी बार पूछता तो आंसर क्या आता, सात छप्पन चार बट्टे ग्यारह, ठीक है। तो ये हमें विशेष ध्यान देना है कि सवाल ने पूछा क्या, जैसे उसमें क्या था एक्सटीरियर इंटीरियर एंगल, इसमें क्या था फर्स्ट टाइम या सेकंड टाइम। तो इसने बोला आपसे सात बजे के बाद पहली बार, यानी सात बजकर बीस मिनट पर, अगर घड़ी में आपके सात बीस हो रहे हैं तो समझ लीजिए उस टाइम हंड्रेड डिग्री का एंगल बना हुआ है। नाइन्टी डिग्री कब बनेगा, तीन बजे बनेगा, नौ बजे। बाकी सवाल में पूछेगा तो डिफरेंट डिफरेंट आएंगे, तीनों नौ तो आपको पता हुआ है, ठीक है, पता है। और सात छप्पन चार बट्टे ग्यारह पर दूसरी बार बनेगा। अब आते हैं हम सवाल इसके नेक्स्ट पे। अच्छा, अब एक आपको कॉन्सेप्ट बताता हूं। जैसे मैंने आपको बताया था कि जब ओवरलैप सुई करती हैं, यहां तक क्लियर है ना सबको? दो कॉन्सेप्ट अभी तक हुए हैं, वो मैंने अपने ध्यान से समझे और सवाल भी किए उसमें। इसके बाद क्या है कि जैसे मैंने आपको बताया था कि बारह घंटे में जो सुई ओवरलैप करती हैं या जीरो डिग्री कोण बनाती हैं या एक दूसरे के ऊपर से गुजरती हैं या दोनों सुइयां संपाती होती हैं, तो वो बारह घंटे में कितनी बार बताया था, ग्यारह बार बताया था। यानी कि अगर बारह घंटे में बारह बार होता तो वो हर घंटे बाद ओवरलैप करती, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि टाइम ज़्यादा है बारह घंटे, और कर कितनी बार रही है ओवरलैप, सिर्फ ग्यारह बार, यानी बारह घंटे में ग्यारह बार ओवरलैप कर रही हैं। तो आप मुझे बता सकते हैं वो एवरेज हर घंटे कितने टाइम बाद ओवरलैप करेंगी, वो हम कॉन्सेप्ट करने चाह रहे हैं अब, ठीक है। ये वाला कॉन्सेप्ट है।
ये मैंने आपको बताया था कि घड़ी की दोनों सुइयां 12 घंटे में 11 बार ओवरलैप करती हैं, जो जीरो डिग्री एंगल आपको करना बताया था। सेम इस वाले केस में इसने पूछा है कि अगर मैं एवरेज निकालूं कि वो कितने टाइम बाद ओवरलैप करती हैं, तो क्या एग्जैक्ट टाइम आएगा। इस पर सवाल पेपर में डायरेक्ट बनता है। अब जैसे घड़ी बनी हुई है, यहाँ पे 12 बज रहे थे, हमें पता है यहाँ पे 3 पे 90 डिग्री एंगल बनेगा, और ये जब ओवरलैप करेगी, देखो एक पे सुई नहीं है ना दो पे है, ये एक और दो के कुछ बीच में है, यानी एक के कुछ बाद है, यानी इतने टाइम बाद वो ओवरलैप करेंगी, तो एग्जैक्ट टाइम वो क्या है। घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ चलना आरंभ करती हैं और वो प्रत्येक पैंसठ सही पांच बट्टे ग्यारह, पैंसठ सही पांच बट्टे ग्यारह मिनट बाद वो ओवरलैप करती हैं। ये सवाल डायरेक्ट आता है कि अगर घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ चलना आरंभ करती हैं तो वो प्रत्येक कितने मिनट बाद ओवरलैप करती हैं। तो ये कोई लिखने की मतलब रटने की चीज़ नहीं है, आपको पता है कि 12 घंटे में 11 बार करती हैं, तो 11 बार कितने में करती हैं वो 12 घंटे में करती हैं। कोई डाउट यहाँ तक बताया हुआ है मेरा ये। एक बार कितने में करेंगी, 12 गुणा 60, घंटे को हमने मिनट में कर लिया कन्वर्ट, अपॉन 11, ठीक है, 12 गुणा साठ बट्टे ग्यारह हो गया। तो प्रत्येक एक बार कितने मिनट बाद करेंगे वो, पैंसठ सही पांच बट्टे ग्यारह मिनट बाद। आप इसको सब सॉल्व करोगे, बारह छिंग बहत्तर, सात सौ बीस बटे ग्यारह, यानी ग्यारह छक्के छियासठ, बचा कितना छः, फिर ग्यारह पंजे पचपन, पैंसठ सही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट बाद क्या करेंगी वो ओवरलैप। सवाल आपसे पेपर में कैसे पूछा जाएगा, अगर घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ चलना प्रारंभ करती हैं तो वो कितने मिनट बाद ओवरलैप करेंगी, तो आपका जवाब क्या होना चाहिए डायरेक्ट, पैंसठ सही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट बाद वो ओवरलैप करती है। ठीक है, यहां तक समझ में आया? ठीक, अब देखो, अब इस पे सवाल कैसा आपका बन सकता है वो देखते हैं। सवाल सवाल आपका ये दिया हुआ है कि अगर घड़ी की दोनों सुइयां, हिंदी में सवाल मैं बोल देता हूं, घड़ी की दोनों सुइयां प्रत्येक पैंसठ मिनट बाद आपस में मिलती हैं। देखो अभी हमने जो कॉन्सेप्ट निकाला उससे क्या निकल के आ रहा था, पैंसठ से पांच बट्टे ग्यारह मिनट बाद, लेकिन इसने बोल दिया पैंसठ मिनट बाद आपस में मिलती हैं। तो बताइए कि 24 घंटे में घड़ी कितनी तेज या मंद हो जाएगी।
टिपिकल सवाल है, इतना आसान नहीं है। हमने कॉन्सेप्ट में पढ़ा कि वो कितने टाइम बाद ओवरलैप करती हैं, पैंसठ से ही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट बाद। लेकिन इसने बोल दिया कि पैंसठ मिनट बाद आपस में मिलती हैं, तो इसका मतलब कि घड़ी तेज है। ये तो कंफर्म हो गया, घड़ी आंसर मंद नहीं आएगा भाई, घड़ी तेज होगी तभी तो कम टाइम में मिल रही है, ठीक है। तो मंद वाला आंसर तो आपका है ही नहीं, ये आपने सोचा तब आपने बताया कि ये मंद वाला आंसर नहीं है। इस तरह अब कितना तेज है वो आपको बताना है। दस बज दस सही दस बट्टे एक सौ तैंतालीस मिनट तेज है या बारह सही दस बट्टे एक सौ तैंतालीस मिनट तेज है। ट्राई करो इसको। मैंने आपको इतना बता दिया कि आपकी आंसर मंद नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि जब पैंसठ मिनट में वो आपस में मिल रही है, इसका मतलब घड़ी तेज चल रही है। घड़ी तेज चल रही है तो फिर मंद वाले तो आंसर हो नहीं सकते। ट्राई करो भाई, होगा नहीं, कोई नहीं, मैं बता देता हूँ। देखो आप ध्यान से समझना इस सवाल को। अगर घड़ी पैंसठ सही पांच बट्टे ग्यारह मिनट बाद मिलती तो तो कोई मतलब ही नहीं बनता फिर तो, ठीक है। लेकिन उसने बोल दिया पैंसठ मिनट पर आपस में मिल रही है, यानी पैंसठ मिनट पर आपस में मिल रही है तो घड़ी कितनी तेज है भैया? जब पैंसठ से ही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट बाद मिल रही थी, अब इसने बोल दिया पैंसठ मिनट में मिल रही है, तो हमने ये लगाया कि घड़ी पैंसठ मिनट में पाँच बट्टे ग्यारह मिनट तेज है, ठीक है, पाँच बट्टे ग्यारह मिनट तेज है। अब मैं निकाल लूंगा एक मिनट में कितना तेज है। कुछ नहीं है इस सवाल में, देखो कितना आसान सवाल है। पाँच बट्टे, भाई ये पैंसठ नीचे आ जाएगा, कोई किसी को डाउट, गुणा पैंसठ, तो गुणा पैंसठ, ठीक है, यहां तक दिख रहा है, ठीक है। यानी जब पैंसठ मिनट में वो पाँच बट्टे ग्यारह मिनट तेज है तो एक मिनट में मैंने कितना निकाल लिया, पाँच बट्टे ग्यारह गुणा पैंसठ। मुझे निकालना कितना है चौबीस घंटे में, यानी चौबीस घंटे का मतलब मैं मिनट में कन्वर्ट कर लेता हूं उसको, चौबीस गुणा साठ, ठीक है, कितनी तेज हो जाएगी वो, यहाँ तेज लिखा हुआ है, तेज है इधर तेज, ठीक है। यानी अब मैं इसको ऐसा और लिखूंगा, अच्छा वो इधर ही एरो लग गया है, कोई बात नहीं, मैं यहाँ से रफ करके इधर लिख देता हूँ, दिखेगा नहीं आपको इधर। जब एक मिनट में पाँच बटे ग्यारह गुणा पैंसठ तेज है तो मुझे निकालना है चौबीस गुणा साठ मिनट में कितना तेज होगी, मिनट में तेज बराबर कितना लिखा था, पाँच बटे ग्यारह गुणा पैंसठ, और जब एक मिनट में था इतना, चौबीस गुणा साठ में करना तो ऊपर गुणा हो जाएगा चौबीस गुणा साठ का, ठीक है, कोई दिक्कत। अब यहां से जब आप सॉल्व करोगे इसको तो देखो क्या आ गया हमारा, तेरह से कट गया ये, तेरह में पंजे पैंसठ, ठीक है। अब चौबीस छक्के कितना होता है, एक सौ चौवालीस, चौदह सौ चालीस बटे एक सौ तैतालीस, दस बार कंप्लीट कटेगा चौदह सौ तीस, तो यहां से क्या निकल के आ जाएगा, दस सही दस बट्टे एक सौ तैतालीस मिनट तेज। यहां से आपका सवाल अलग है, इतना मतलब इतना अलग कैलकुलेशन है, समझ में आया? मैं आपको दोबारा बता देता हूं। आप मुझे एक बात बताओ कि जब पैंसठ सही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट में मिल रही थी तो घड़ी में कोई कमी नहीं थी, तेजा मंदी नहीं थी। जब अगर वो पैंसठ सही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट से पहले मिलती है, ठीक है, तो वो घड़ी तेज होगी नहीं होगी? और अगर पैंसठ सही पाँच बट्टे ग्यारह मिनट के बाद मिलती है, इसका मतलब कि घड़ी स्लो चल रही है, फिर तभी तो और टाइम ले रही है। और जब उसने बोल दिया कम टाइम में मिल रही है, पैंसठ सही पाँच बट्टे ग्यारह से ये कम है पैंसठ मिनट, यानी तेज होगी फिर, जब भी तो कम टाइम में मिली। और जब तेज होगी तो कितना तेज होगी, पैंसठ मिनट में पाँच बट्टे ग्यारह मिनट तेज होगी, क्योंकि भाई ये इससे एक्स्ट्रा टाइम है, पाँच बट्टे ग्यारह मिनट तेज हो गई। फिर मैंने निकाल लिया एक मिनट में कितना तेज है, पाँच बट्टे ग्यारह था ही, गुणा डिवाइड में आ जाएगा नीचे पैंसठ, क्योंकि पैंसठ से मैंने एक पे निकाला है, तो पाँच बट्टे ग्यारह गुणा पैंसठ। मुझे निकालना कितना था, चौबीस घंटे का, यानी चौबीस गुणा साठ लिख सकता हूं इसको, क्योंकि मिनट में निकालना है, ठीक है। तो वो मैं लिख दिया यहाँ पे चौबीस गुणा साठ मिनट में तेज कितना होगी, पाँच बट्टे ग्यारह गुणा पैंसठ मुझे यहाँ दे रखा था, गुणा कर दिया मैंने चौबीस गुणा साठ से, पाँच से काट दिया तेरह पंजे पैंसठ, फिर एक चौबीस की गुणा की साठ में, चौबीस छक्के एक सौ चौवालीस, जीरो और था चौदह सौ चालीस बटे ग्यारह गुणा तेरह कितना आ गया एक सौ तैतालीस, एक सौ तैतालीस में डिवाइड करूंगा, दस बार कटेगा, चौदह सौ तीस, दस, दस रिमाइंडर बचा, दस ही लिख दिया बटे एक सौ तैतालीस, यानी दस सही दस बज बटे एक सौ तैतालीस मिनट घड़ी तेज हो जाएगी। ये ऐसा सवाल आपके पेपर में पूछा जाता है। अब वहाँ पैंसठ मिनट, यानी अगर पैंसठ सही पाँच बट्टे ग्यारह से ज़्यादा टाइम दे रखा है तो घड़ी फिर स्लो, पैंसठ सही पाँच बट्टे ग्यारह से कम दे रखा है तो फिर घड़ी तेज होगी। तो आपके मंद वाले ऑप्शन तो इसलिए पहले ही कट गए थे।
तेज वाले में आपको क्या करना था, सिंपल कैलकुलेशन करनी थी, ठीक है। अब आते हैं हम सवाल नंबर, सवाल समझ में आ गया होगा मुझे लगता है कि इतना सवाल टिपिकल था लेकिन मैंने दो बार बता दिया, सवाल समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आते हैं हम सवाल नंबर, अच्छा ये एक हमारे सवाल बनते हैं, वाह, ये आप सवाल देखो भाई। सवाल हमारा नेक्स्ट क्या है कि अगर घड़ी में, ये डिफरेंट सवाल है, ध्यान से समझना आप इसको। अगर घड़ी तीन और चार के बीच कोई भी टाइम दिया हुआ है, लेकिन उसने एक शर्त आगे दी है कि तीन और चार के बीच कितने बजे मिनट की सुई घंटे की सुई से आठ मिनट आगे होगी, आठ मिनट आगे होगी। When it between three and four o'clock minute hand ahead by eight minute from hour hand in a clock. यानी तीन और चार के बीच में ऐसा कितना टाइम, कितने बज रहे होंगे जब मिनट की सुई पूछी है उसने घंटे की सुई से आठ मिनट आगे होगी। देखो अगर मिनट की सुई आगे होगी, सबसे पहले आपको क्या करना है, आप कभी-कभी ऑप्शन से ही सवाल हो जाता है, क्या करना है, अगर उसने आगे बोला है तो आप मुझे बताओ क्या तीन बजकर पंद्रह मिनट से पहले का जो भी समय होगा, तीन सोलह के समथिंग, उससे पहले का समय होगा, क्या सुई उस वक्त आगे होगी, बराबर पे होगी या पीछे होगी? तो आगे के हिसाब से यानी तीन पंद्रह से कम वाला समय तो बिल्कुल गलत है, एक ऑप्शन आपका कट गया। और जब घड़ी तीन बजा रही होगी यानी साढ़े तीन के आसपास बज रहा होगा, तो क्या घड़ी थोड़ा टेढ़ा बन गया, मैं बता देता हूं, इधर इधर बना के दिखा देता हूं, यानी तीन छः नौ बारह, तीन छः नौ बारह, यानी साढ़े तीन पे सुई यहाँ पे होगी और ये यहाँ पे होगी, क्या ये आठ मिनट आगे होगी? ये तो बहुत ज्यादा आगे होगी। तीन तीस भी कट गया, पच्चीस और बीस में आपको देखना क्या आंसर बनेगा, पच्चीस बीस करीब है थोड़ा, ये बताओ आप। सवाल नंबर कौन सा है? बारह नंबर सवाल बताइए भाई, सवाल नंबर बारह बताइएगा। अब आप सोच रहे हो कि यार आठ मिनट भी इसमें भी समय दे दिया, समय ही उसने दिया हुआ है, समय ही सवाल में दिया हुआ है, इसमें एंगल तो कोई नजर ही नहीं आ रहा।
अब आप देखो, कोई नहीं मैं बताता हूँ, देखो आप, देखो आप वो कर, करना क्या, सबसे पहले जो इसने सुई बोली है ना कि कौन सी सुई आगे होगी या पीछे होगी, आप मुझे बताओ मिनट की सुई इसने बोली हुई है, आप ये बताओ अब मैं एंगल कैसे निकालूं, क्योंकि टाइम दे रखा है मुझे ऑप्शन में, तो मेरे लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए, अगर ऑप्शन में टाइम दिया हुआ है तो फिर मुझे एंगल पता होना चाहिए, तभी तो मैं फॉर्मूला लगा पाऊंगा। तो आप मुझे एक बात बताओ, मैंने आपको बताया था मिनट की सुई जो होती है एक मिनट में कितने डिग्री कोण बनाती है, छः डिग्री, याद है नहीं याद? मिनट की सुई और सेकंड की सुई दोनों ही छः डिग्री कोण बनाती हैं, यानी आठ मिनट आगे होगी, इसका मतलब कि उस वक्त कितनी डिग्री आगे, कितनी डिग्री कोण बनना होगा, मतलब तो इसका यही ना कितनी डिग्री कोण बना रही होगी, तो आठ छह अड़तालीस। ये पॉइंट समझ में आया? उसने बोला कि मिनट की सुई घंटे की सुई से कितने आगे होगी या आठ मिनट आगे होगी, इसका मतलब कि उसने दोनों के बीच का एंगल दिया हुआ है हमें कि इतनी डिग्री का एंगल कितने बजे बन रहा होगा। अब मुझे एंगल निकालना था, तो मुझे पता है जब मिनट की सुई पूछी थी, बोली हुई है उसने, तो मिनट की सुई एक मिनट में छः डिग्री कोण बनाती है, तो क्या मैं आठ मिनट में कोण नहीं निकाल सकता, यानी फोर्टी एट डिग्री। तो कुछ नहीं है सवाल में, हमें टाइम ये दे रखा है उसने इतने बजे के बाद और एंगल दे दिया, सिंपल है, फॉर्मूला लगा दो आप कि दो बट्टे ग्यारह, एच कितना है, तीन बजे के बाद बोला है ना, तो तीन गुणा तीस और माइनस प्लस एंगल कितना आ गया आपका फोर्टी एट डिग्री। अब बताओ इस सवाल में कुछ बचा? बस थोड़ी सी लैंग्वेज समझने की बात थी कि आप सवाल को पहले समझे कैसे। तो दो बट्टे ग्यारह, नब्बे में से अड़तालीस गए बयालीस, दो बट्टे ग्यारह, नब्बे में अड़तालीस जोड़ूंगा एक सौ अड़तीस। इस वाले पार्ट को मैं इधर लिख रहा हूं, एक सौ अड़तीस दूनी दो सौ छिहत्तर बटे ग्यारह, डिवाइड कर रहा हूं कितना आ जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस बचा पांच, ग्यारह पंजे पचपन, पच्चीस सही एक बटे ग्यारह, बयालीस दूनी चौरासी, इसको इधर लिख रहा हूं चौरासी बटे ग्यारह कितना आ गया, ग्यारह सत्ती सतहत्तर, सात सही सात बटे ग्यारह, ठीक है। हाँ दोनों ऑप्शन आपके आगे, ठीक है। अब तीन बजे के बाद उसने पूछा है तो तीन मैं शुरू में लगा दूंगा, ठीक है, यहां पे तीन लगा दूंगा। अब आपके लिए जो बात ध्यान देने वाली बात है पता है क्या है, देखो दोनों ऑप्शन आपके मिल गए, तीन सही, तीन बजकर सात सही सात बट्टे ग्यारह और तीन बजकर पच्चीस सही एक बट्टे ग्यारह। अब आपको इसमें कौन सा आंसर डिसाइड करना है, वो कैसे डिसाइड करेंगे आप कि उसने बोला क्या है, सुई आगे है या पीछे है। अगर सुई आगे होगी तो क्या टाइम कम होगा? फिर तो तीन बजकर सात से सात बट्टे ग्यारह मिनट को तो आंसर ही नहीं होगा। इस पे सुई मिनट की पीछे होगी, आगे किस पे होगी? तीन बजकर पच्चीस से एक बट्टे ग्यारह मिनट पर हमारा मिनट की सुई घंटे की सुई से आठ मिनट आगे होगी। या ये भी कह सकते हैं कि तीन बजकर पच्चीस से एक बट्टे ग्यारह मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयाँ अड़तालीस डिग्री का कोण बना रही होंगी। भाई क्लियर हुआ पॉइंट? कैसे आपको निकालना है कि अगर सवाल ने हमसे ये बोला है कि इतने डिग्री मिनट सुई आगे है मिनट की सुई के लिए, तो मिनट के हिसाब से एंगल निकाल लेंगे। हमें पता है कि एक मिनट में छः डिग्री कोण बनता है। आगे है तो टाइम ज़्यादा वाला आएगा और कम है, पीछे है तो टाइम कम वाला आएगा। यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर हुआ? देखो आप थोड़ा समझने की कोशिश करना, अगर किसी को समझने में दिक्कत हो रही हो तो एक बार दोबारा पढ़ लेना, ठीक है, दोबारा देख लेना, या दिक्कत आएगी तो कोई भी चैप्टर रिपीट भी कर देंगे, दोबारा पढ़ा दूँगा, ठीक है। अब आते हैं इसके एक और सवाल पे। इसमें दो सवाल बनते हैं कि या तो आगे है सुई या पीछे है, ठीक है। दूसरा सवाल हमारा ये बनता है, दूसरा सवाल क्या है, इसने बोला है आपसे when in between three and four o'clock minute hand lag by four minute from hour and in a clock, यानी तीन और चार के बीच कितने बजे मिनट की सुई घंटे की सुई से चार मिनट पीछे होगी। पीछे मतलब मैंने क्या बताया कि अगर मिनट की सुई पीछे है आवर की सुई से तो टाइम ऑब्वियसली सीधी बात है कम ही हो रहा होगा, ज़्यादा तो आएगा नहीं फिर टाइम, तो ज़्यादा वाला आंसर नहीं होगा, इसमें कम वाला आंसर होगा। अच्छा अब आप मुझे एक बात बताओ, सेम सवाल है, आपको करना कैसे है, इस पर अप्रोच कैसे करनी है। जैसे एक मिनट में कितने डिग्री कोण बनता है मिनट की सुई का? छः डिग्री। चार मिनट पीछे है, यानी चार मिनट में कैसे बनेगा? चौबीस डिग्री एंगल बनेगा। सीधी सी बात थी कि हमें ऑप्शन अगर दे रखे हैं मिनट वाले तो हमें एंगल पता होना चाहिए, तभी तो हम टाइम बता पाएँगे उसका। आप फॉर्मूला लगा दो आप, दो बट्टे ग्यारह, एच कितना है तीन, यहाँ टाइम कुछ भी दे सकता है, जरूरी नहीं तीन और चार हो, पाँच और छः दे दे, चार और पाँच दे दे, सात और आठ दे दे। तीन गुणा तीस माइनस प्लस एंगल कितना आएगा आपका चौबीस डिग्री, तो दो बट्टे ग्यारह, तीस या नब्बे में से चौबीस गए छिहत्तर, नहीं छिहत्तर नहीं छियासठ आएगा, छियासठ, और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका दो बट्टे ग्यारह, नब्बे और चौबीस एक सौ चौदह, नब्बे में से चौबीस जाएंगे छियासठ ही तो आएगा, ठीक है। छियासठ दूनी एक सौ बत्तीस, इधर लिख देता हूँ एक सौ बत्तीस बटे ग्यारह, सोल्व करो इसको, कितनी बार कट जाएगा, बारह बार कटेगा, तीन बारह आ गया, ठीक है। यहाँ आप सोल्व करो कितना आएगा ये, एक सौ चौदह दूनी दो सौ अट्ठाईस बटे ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, यानी बीस बार कटेगा, बीस से आठ बटे ग्यारह। अच्छा आंसर नहीं दे रखा, तीन लगा दो शुरू में, नब्बे और चौबीस एक सौ चौदह ही हो गए ना, एक सौ चौदह दूनी दो सौ अट्ठाईस, दो सौ अट्ठाईस, ग्यारह दूनी बाईस, बीस पे कटेगा बीस, ठीक है। अब आप देखो उसने आपसे बोला क्या है कि चार मिनट पीछे है। एक बार बताओ तीन बज के बारह मिनट पे पीछे होगी या तीन बज के बीस मिनट पे आगे पीछे होगी? भाई जो घंटे की सुई पीछे हो, मिनट की सुई घंटे की सुई से पीछे होगी, तभी तो हम एग्जैक्ट बता पाएंगे कि दोनों के बीच चार मिनट पीछे या चौबीस डिग्री का एंगल बन रहा है। तो कम टाइम वाला कब आएगा? जब आपसे बोला है कि पीछे है और आगे है तो फिर आता है ज़्यादा वाला टाइम। यानी अगर घड़ी में तीन बजकर बारह मिनट हो रहे हैं, क्योंकि तीन बजकर बारह मिनट पर घंटे की सुई तीन से थोड़ी सी आगे निकल चुकी होगी और मिनट की सुई तीन से थोड़ी सी पीछे होगी, तो दोनों के बीच का जो गैप होगा वो क्या होगा, चार मिनट का गैप होगा। आंसर क्या आएगा इसका, डी। तीन बजकर बारह मिनट पर घड़ी की दोनों मतलब मिनट की सुई आवर की सुई से चार मिनट पीछे होगी। सवाल क्लियर हुआ है? एक बार देख लो आप, अगर किसी को डाउट हो, समझ में ना आया हो तो एक बार देख लो पूरा मैंने कैसे कैसे बताया है। चार मिनट मिनट की सुई पीछे थी तो मैंने देखा एक मिनट में छः डिग्री कोण बनता है, चार मिनट में चौबीस डिग्री बन जाएगा। फिर मुझे पता लग गया कि तीन बजे के बाद पूछा और एंगल दिया हुआ है, फिर तो टाइम निकालने में कितना आसान है कि फॉर्मूला लगा दो आप, दो बट्टे ग्यारह एच गुणा तीस यानी तीन गुणा तीस माइनस प्लस चौबीस, दो बट्टे ग्यारह नब्बे में से चौबीस गए छियासठ, ठीक है छियासठ बचा, और नब्बे में चौबीस जोड़ूंगा एक सौ चौदह, दो सौ अट्ठाईस बट्टे ग्यारह, वहाँ तो आपका टाइम आएगा तीन बजकर बीस से आठ बट्टे ग्यारह मिनट, यहाँ आएगा तीन बज के बारह मिनट। तीन बारह में ऑप्शन में दे रखा था, हमने टिक कर दिया। दोनों ऑप्शन में होते तब भी आंसर तीन बारह आएगा, क्यों? क्योंकि उसने बोल रखा पीछे कितने बजे होगी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखते हैं कौन सा सवाल है। अच्छा एक सवाल हमें ये दिया हुआ है, ये बताइएगा भाई, कौन बताएगा? चार और पाँच बजे के बीच घंटे तथा मिनट की सुइयाँ कब एक दूसरे के विपरीत होंगी? विपरीत का मतलब समझ रहे हैं आप, यानी आवर की और मिनट की सुई एक दूसरे के बिल्कुल छह बजे जैसे होंगे ना, इस तरह विपरीत उसने बोला है कि चार और पाँच के बीच कितने बजे घंटे तथा मिनट की सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी। तो कहने का मतलब इसका ये है कि चार और पाँच के बीच कितने बजे घंटे तथा मिनट की सुइयाँ 180 डिग्री का कोण बनाएँगी, बताइएगा। ऐसा सवाल तो मैंने अभी आपको पीछे करवाया है। विपरीत मतलब 180 डिग्री का एंगल उसने पूछ बोला हुआ है, और जब आपको पता लग गया कि 180 डिग्री एंगल दिया है हमें, चार बजे के बाद दिया है, तो सिंपल क्या करना है आपको, दो बट्टे ग्यारह, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, एच मतलब चार गुणा तीस माइनस प्लस 180 डिग्री, दो बट्टे ग्यारह, एक सौ बीस में से एक सौ अस्सी के माइनस साठ, दो बट्टे ग्यारह, एक सौ बीस और एक सौ अस्सी, तीन सौ। अब आ जाओ ब्लू पेन से, ये काट दो, नेगेटिव आ गया, तीन सौ दूनी छः सौ बटे ग्यारह। जब मैं छः सौ में ग्यारह से डिवाइड करूँगा तो कितना आएगा आंसर, ग्यारह पंजे पचपन, बचा कितना पाँच, ग्यारह चौक चौवालीस, बचा कितना छः, यानी चौवन सही छः बट्टे ग्यारह। पूछा कितने के बाद था, चार बजे के बाद। अब चार और चिपका दो आप, क्या आंसर आ गया, चार बजकर चौवन सही छः बट्टे ग्यारह मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी या दोनों एक दूसरे के साथ 180 डिग्री का कोण बनाएँगी। ठीक है, सवाल की थोड़ी सी लैंग्वेज अजीब थी क्योंकि एंगल नहीं दे रखा था, तो आप जिससे कंफ्यूज ना हो, अब आप समझ जाइएगा, याद रखिएगा कि अगर विपरीत बोला है तो फिर 180 डिग्री का एंगल उसने बोला हुआ है। दो बट्टे ग्यारह लगाया, एच मतलब चार बजे के बाद पूछा है तो चार एंगल लगाएगा, पाँच से कोई मतलब नहीं है हमें, चार बजे के बाद इससे निकलेगा चार गुणा तीस माइनस प्लस एंगल कितना था 180 डिग्री, दो बट्टे ग्यारह, एक सौ बीस में से एक सौ अस्सी के माइनस साठ हमने काट दिया, नेगेटिव वैल्यू है, दो बट्टे ग्यारह गुणा एक सौ बीस और एक सौ अस्सी, तीन सौ बटे ग्यारह, छः सौ बटे ग्यारह हो गया, छः सौ में ग्यारह से डिवाइड करूंगा चौवन से ही छः बट्टे ग्यारह, कौन से ऑप्शन में था, सी ऑप्शन में। तो चार बजकर चौवन सही छः बट्टे ग्यारह मिनट घड़ी की दोनों सुइयां 180 डिग्री का कोण बनाएंगी या विपरीत होंगी। सवाल पांच, ये बताइएगा भाई, अलग सवाल है, कौन बताएगा? इसको हम इधर ही निकालेंगे दोनों साइड थोड़ा थोड़ा। बताओ, पाँच से छह बजे के बीच घंटे तथा मिनट की सुइयाँ कब कब एक दूसरे से समकोण बनाएँगी? समकोण मतलब मैं लिख देता हूं राइट एंगल ट्रायंगल, मतलब 90 डिग्री एंगल या right angle triangle, right angle. पाँच और छह बजे के बीच, अब तो कुछ नहीं है, समकोण दे रखा था उसने, तो मैंने आपका एंगल भी लिख दिया उसमें, राइट एंगल ट्रायंगल और 90 डिग्री एंगल। आवाज आ रही है? चलो देखते हैं। देखो अब क्या था इसमें, इधर से लिखना शुरू करता हूं। दो बट्टे ग्यारह, एच कितना है पाँच गुणा तीस माइनस प्लस नब्बे। देखो मैंने आपको पहले बोला है यहाँ एंगल कुछ भी दे सकता है, जैसे अभी पिछले सवाल में विपरीत लाइन बोल दी 180 डिग्री, यहाँ समकोण बोल दी। हमने अभी कैसा सवाल किए थे पीछे, कुछ 24 डिग्री, 135 डिग्री, 100 डिग्री, कुछ भी दे सकता है वो, ठीक है। दो बट्टे ग्यारह, दो बट्टे ग्यारह गुणा, डायरेक्ट लिखता हूँ, डेढ़ सौ में से नब्बे गए साठ, दो बट्टे ग्यारह, डेढ़ सौ नब्बे, दो सौ चालीस, ठीक है। यहाँ एक सौ बीस बट्टे ग्यारह आ गया, यहाँ चार सौ अस्सी बट्टे ग्यारह आ गया। अब हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। ग्यारह में था एक सौ दस, दस सही दस बट्टे ग्यारह, ग्यारह चौक चौवालीस, चार बचा, ग्यारह तिया तैतीस, सात बचा, तैतालीस सही सात बट्टे ग्यारह। पूछा कितने बजे के बाद था? पाँच बजे के बाद, छः के बाद तो आएगा नहीं, तो पाँच बजे के बाद का मतलब पाँच आपको शुरू में चिपका देना है, यहाँ पे आपको एक यहाँ पे चिपका देना है। क्या आंसर आपका आ गया? इसने दोनों आंसर दे रखे हैं क्योंकि दोनों बार 90 डिग्री एंगल बनेगा कब? एक तो पाँच बजकर दस सही दस बट्टे ग्यारह मिनट पर नब्बे डिग्री का कोण बनेगा, और एक आपका बनेगा पौने छः के आसपास, जो एग्जैक्ट टाइम क्या होगा, पाँच बजकर तैतालीस सही सात बट्टे ग्यारह मिनट पर 90 डिग्री कोण बनेगा। कौन सा ऑप्शन दे रखा है आपको? बी।
B is the right answer. अगर आपसे वो ये बोलता सवाल कि अच्छा आप ये बताइएगा, इधर आता हूं, कि पांच से छह के बीच घंटे तथा मिनट की सुइयां कब एक दूसरे से समकोण, कब की जगह पता क्या दे रखा होता कि पहली बार एक दूसरे से समकोण बनाएंगी। पहली बार का मतलब पांच बजकर दस से दस बट्टे ग्यारह मिनट आता। और अगर बोलता कि पांच से छह के बीच घंटे तथा मिनट की सुइयां दूसरी बार एक दूसरे से समकोण बनाएंगी, तब आपका आंसर क्या होता कि पांच बजकर तैतालीस से सात बट्टे ग्यारह मिनट पर दूसरी बार नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। ये दोनों आंसर पांच और छह के बीच में दिए हुए हैं, यानी पांच और छह के बीच में सिर्फ दो बार नब्बे डिग्री कोण बनेगा। ठीक है जी। अब आते हैं हम सवाल नंबर सोलह पर। अच्छा, अब आपको एक सवाल दे रखा है, देखो इसमें ज़्यादा अंग्रेजी की जरूरत नहीं है, इसलिए हिंदी में सवाल है, मैं बता देता हूँ एक बार। कितना आसान सवाल दिया हुआ है, कितना लल्लू सवाल है कि चार बजकर चालीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच कितने अंश का कोण होगा बताइए। चार बजकर चालीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच कितने अंश का कोण होगा। ओहो, इसने कोण पूछा है, तो आपको याद है मैंने अभी एक आज की क्लास में पहला फॉर्मूला बताया था, h गुणा तीस माइनस इलेवन एम बटे दो। आधी हिंदी आधी अंग्रेजी, एक बार अंग्रेजी बोलता हूँ, h into thirty minus eleven m by two, या फिर h गुणा तीस माइनस ग्यारह एम बटे दो। यानी h का मतलब चार हो जाएगा, आवर का टाइम है, m का मतलब मिनट होगा, चालीस टाइम है, फिर तो आपका एंगल निकल आएगा। देखो h गुणा तीस माइनस इलेवन एम बटे दो, क्या था ये, एंगल इक्वल टू h कितना है चार गुणा तीस माइनस इलेवन एम कितना है चालीस, यानी एम मतलब मिनट बटे दो, तीस चौका एक सौ बीस माइनस, यहां से आप इसको बीस बार काट दो, ग्यारह बीस, ग्यारह गुणा बीस दो सौ बीस, कितना आ गया आपका एक सौ बीस में से, एक तो आपका आ गया सौ डिग्री, सौ डिग्री आ गया, और दूसरा एंगल अगर आपका एक और आएगा तो क्या आएगा, दो सौ साठ डिग्री आएगा, दो सौ साठ डिग्री आएगा क्योंकि टोटल तीन सौ साठ डिग्री हो, एंगल होता है। तो पहला एंगल आ गया सौ डिग्री, दूसरा आएगा दो सौ साठ डिग्री। लेकिन इसने ऑप्शन में कौन सा दिया हुआ है, सिंपल सौ, तो फिर आप बीटेक कर दो। यानी चार बजकर चालीस मिनट का टाइम क्या होगा, जो मैं आपको एंगल बता रहा हूं, आप ये देखो, नौ, बारह, तीन, छः। ठीक है, चार बजे ये टाइम होगा, पाँच बजे ये होगा, सात और आठ, यानी चार चालीस पे जो घड़ी की सुई होगी ना, ये जो एंगल आया है सौ डिग्री, ये देखो क्या आया है, यानी चार, ये तो पक्का चालीस आठ पे है, और यहाँ का मतलब यानी ये वाला चार चालीस करीब ये बनेगा टाइम, तो इनके बीच का जो एंगल आया वो तो आया ये सौ डिग्री, ठीक है, और ये दो सौ साठ आया वो मैंने ये बताया है, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन में दो सौ साठ था नहीं, वरना दो सौ साठ टिक करते, क्योंकि यहाँ सौ माइनस में आ रहा था, तो हमने सौ टिक कर दिया कि इसका आंसर सौ डिग्री होगा। चार बजकर चालीस मिनट पर एंगल कितना बनेगा, सौ डिग्री, क्योंकि एंगल माइनस में नहीं आएगा, ठीक है। ये पॉइंट क्लियर हुआ सवाल। अब आते हैं हम इस सवाल पे। अच्छा, एक हमारे सवाल इस टाइप के बनते हैं पेपर में। एक सवाल हमारे ये बनते हैं कि एक घड़ी प्रत्येक, पहले आप सवाल पढ़ो फिर मैं बताता हूँ, खुद पढ़ो पहले आप, पढ़ लिया होगा आप तो, ट्राई भी कर लिया होगा। देखो क्या बोल रहा है सवाल, अच्छा ये भी हिंदी में, कोई बात नहीं। देखो, यदि एक घड़ी प्रत्येक तीन घंटे में बारह सेकंड आगे बढ़ जाती है, जिनको हिंदी पढ़ने में दिक्कत है, समझने में दिक्कत नहीं होगी, मैं बता देता हूँ कि मान लीजिए एक घड़ी है, तीन घंटे में बारह सेकंड आगे हो जाती है, यानी हर तीन घंटे में बारह सेकंड आगे हो जाती है। यदि उसे रविवार यानी संडे को दोपहर तीन बजे सही सेट कर चालू किया गया था, यानी संडे दोपहर में उसे तीन बजे सही टाइम उसका दिया, तो मंगलवार को प्रातः मतलब सुबह दस बजे, प्रातः का जिनको नहीं पता उसको सुबह बोलते हैं हम, सुबह मतलब ए एम, सुबह दस बजे क्या समय दिखाएगी? देखो प्रत्येक तीन घंटे में बारह सेकंड आगे हो जाती है, और संडे को हमने उसे दोपहर में तीन बजे सही सेट किया, तो मंगलवार सुबह दस बजे क्या टाइम दिखाएगी, यानी कुछ ना कुछ तो आगे बढ़ेगी बढ़ेगी। अब सबसे पहले हम ऐसे सवालों में क्या करते हैं वो आप देखो। सबसे पहले हम ऐसे सवालों में क्या करते हैं, हम ये देखेंगे कि जब तीन घंटे में बारह सेकंड बढ़ रही है तो एक घंटे में कितने आगे बढ़ेगी। यहां लिखता हूं, एक एक लाइन लिखूंगा, ध्यान से समझना। तीन घंटे में बारह सेकंड आगे हो रही है सुई, ठीक है, तीन घंटे में बारह सेकंड आ गया तो एक घंटे में कितनी हो जाएगी? चार सेकंड आगे, चार सेकंड आगे हो जाएगी। अब इस सवाल में कुछ नहीं बचा, सिंपल है बाबू, क्या करना है कि हमने प्रत्येक घंटे में निकाल लिया कि प्रत्येक घंटे में कितने सेकंड आगे हो रही है, चार सेकंड आगे हो रही है। अब आप मुझे ये बता सकते हैं कि अगर संडे सुबह मैंने उस संडे दोपहर में तीन बजे सही समय दिया था तो मंगलवार सुबह दस बजे तक कितने घंटे वो बढ़ चुकी होगी सुई? अब देखो आप इसको कैसे लिखोगे, संडे तीन बजे से, इसको इधर लिखता हूं थोड़ा सा, संडे तीन बजे से कितना टाइम निकालना है मुझे, ट्यूजडे टेन ए एम, इसको आप पी एम लिख देता हूं, दोपहर की बात है, पी एम और ए एम में दिक्कत नहीं आएगी फिर। अब आप मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे समझने वाली बात यह है, अगर आप एक एक दिन के हिसाब से आवर गिनोगे तो आपको टाइम लगेगा। आप ये देख लो, संडे तीन बजे था, ट्यूजडे अगर तीन बजे होता सीधे दो घंटे होते, दो घंटे में कितने घंटे, दो दिन होते सीधे। संडे तीन पी एम से ट्यूजडे तीन पी एम तक दो दिन होते, और दो दिन में हमें पता कितने आवर होंगे, फोर्टी एट आवर। लेकिन ये तीन बजे से पहले ही कर दिया सुबह दस बजे, यानी कि दस से तीन के बीच में कितने आवर हो गए, पांच घंटे। तो टोटल जो आवर यहां पर निकले कितने हो गए, तैतालीस घंटे। यानी संडे दोपहर तीन बजे से ट्यूसडे सुबह दस बजे तक अब इसने टोटल तैतालीस घंटे आगे हुई, तैतालीस घंटे इसने टाइम बाद पूछा है, तो एक घंटे में वो चार सेकंड आगे हो रही थी, तैतालीस घंटे में कितना आगे हो जाएगी, तैतालीस चौका कितना हो गया, चालीस चौका एक सौ साठ, तीन चौक बारह, यानी कि वन सेवेंटी टू सेकंड आगे हो जाएगी सुई तैतालीस घंटे बाद। और एक सौ बहत्तर सेकंड को मैं क्या लिख सकता हूं, तीन मिनट कंप्लीट तो होंगी नहीं, साठ दूनी एक सौ बीस, इसको लिख सकता हूं मैं दो मिनट बावन सेकंड। ये दिख रही है लाइन, बिल्कुल दिख रही है, दो मिनट बावन सेकंड, ठीक है। यानी मंगलवार सुबह दस बजे तक घड़ी की सुई दो मिनट बावन सेकंड आगे हो चुकी होगी। तो जब आगे हो चुकी होगी तो दस बजे टाइम क्या दिखाएगी वो, दस बजकर दो मिनट बावन सेकंड। वो दो मिनट बावन सेकंड आप दस बजे में जोड़ दो। जिनकी समझ में नहीं आया हो, जिनके आगे बहुत अच्छी बात है, जिनकी नहीं आया और अच्छी बात है, क्योंकि उनकी वजह से हो सकता है कुछ बच्चे और दोबारा समझ लें अच्छे से। एक घड़ी प्रत्येक तीन घंटे में बारह सेकंड आगे बढ़ती है। तो हमने क्या किया, हमने ये किया कि हमने प्रत्येक घंटे का निकाल लिया कि अगर प्रत्येक घंटे के हिसाब से देखें तो कितने सेकंड आगे बढ़ रही है। यानी तीन घंटे में अगर बारह सेकंड बढ़ रही है तो एक घंटे में वो चार सेकंड आगे बढ़ेगी। फिर मैंने क्या किया कि रविवार दोपहर को तीन बजे से ट्यूसडे सुबह दस बजे तक कितने आवर कवर करेंगे, 43 आवर बाद उसने टाइम पूछा है कि 43 आवर बाद कितना टाइम आगे हो चुकी होगी। अब यहाँ आते हैं, जब एक घंटे में चार सेकंड आगे थी तो मैंने निकाल लिया तैंतालीस घंटे में कितना आगे होगी, एक सौ बहत्तर सेकंड, सेकंड है, सेकंड आगे होगी। एक सौ बहत्तर सेकंड को मैं मिनट में कन्वर्ट कर लूंगा, यानी साठ से भाग करूंगा, एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, तो दो मिनट बावन सेकंड आया। तो दस बजे टाइम उसने पूछा, यानी कि दस बजे से जब टाइम निकालेंगे तो इतने मिनट आगे है सुई, तो मुझे एग्जैक्ट टाइम क्या बताना पड़ेगा कि दस बजकर दो मिनट बावन सेकंड टाइम हो रहा है घड़ी में। ठीक, क्लियर। अब इसका एक और सवाल करते हैं, ये आप बताओ एक सवाल। रमेश की घड़ी, रमेश और सुरेश, रमेश की घड़ी रविवार को दोपहर तीन बजे सही समय से पांच मिनट पीछे थी। रविवार को दोपहर तीन बजे और मंगलवार को दोपहर तीन बजे सही समय से तीन मिनट आगे थी, तो इसने ठीक समय कब दिखाया? अच्छा, रविवार को दोपहर तीन बजे तो पाँच मिनट पीछे थी और मंगलवार को दोपहर तीन बजे सही समय से तीन मिनट आगे थी, तो इसने ठीक समय कब दिखाया? सोमवार सुबह सात बजे, सो नहीं, सोमवार सात बजे सुबह, सोमवार नौ बजे रात, मंगलवार सात बजे सुबह या मंगलवार नौ बजे सुबह। ट्राई करो भाई आप, या आपका बस का सवाल है। अब सवाल पहले एक बार ध्यान से पढ़ो, उसको समझो, तब आपको करने में मजा आएगा। हुआ भाई किसी से? रमेश की घड़ी रविवार को दोपहर तीन बजे सही समय से पाँच मिनट पीछे थी और मंगलवार को दोपहर तीन बजे सही समय से तीन मिनट आगे थी। यानी अब आप ये देखो कि रविवार दोपहर तीन बजे से मंगलवार दोपहर तीन बजे तक कितना टाइम हो गया? अड़तालीस घंटे हो गए।
तीन बजे तो यहाँ तो पीछे थी और वहाँ तीन मिनट आगे हो गई, यानी अड़तालीस घंटे में घड़ी की सुई आठ मिनट आगे हुई है, क्योंकि पाँच मिनट तो उसने पीछे वाली कवर की है और यहाँ पे तीन मिनट आगे हो गई। यानी अगर मैं कहूँ कि अड़तालीस घंटे में इस घड़ी की सुई कितने आगे चली, तो आठ मिनट, ठीक है। अड़तालीस घंटे में अगर वो आठ मिनट आगे हो रही है, तब आप निकाल लो कि तीन, अड़तालीस घंटे में छः मिनट आगे है तो एक मिनट कितने घंटे में आगे होगी, यानी छः घंटे में एक मिनट आगे हुई है, छः घंटे में एक मिनट आगे हुई है और पाँच मिनट पीछे थी, क्योंकि मुझे तो एग्जैक्ट समय, ठीक समय बताना है, तो जब पाँच मिनट पीछे थी यानी छः घंटे में एक मिनट आगे हुई है, तो पाँच मिनट कितने घंटे में आगे हुई होगी, तीस घंटे में आगे हुई होगी, ठीक है। जब तीस घंटे में आगे हुई है तो उसने पूछा क्या, कितने बजे टाइम पूछा है, अच्छा ठीक समय इसने कब बताया होगा, यानी कि तीन तीस घंटे जोड़ दो आप, रविवार दोपहर तीन बजे में आप जोड़ दो तीस घंटे, तो रविवार दोपहर तीन बजे से मंगलवार दोपहर, सोमवार दोपहर तीन बजे तक चौबीस घंटे हो गए, छह आप और जोड़ दो, यानी सोमवार नौ बजे रात इसका आंसर आएगा। हुआ किसी का? मैं बता देता हूं, थोड़ा हो सकता है बोलने से ना समझ में आया हो। आप मुझे एक बात बताओ कि यहां पे सुई रविवार दोपहर से, यहां पर लिखता हूं, अभी पिछले सवाल में सेम लिखा था कि रविवार संडे पूरा लिखता हूं, संडे तीन बजे थ्री पी एम से यहां लिखता हूं एरो, और ट्यूसडे थ्री पी एम तक कितने घंटे कवर हुए भाई, दो दिन हो गए पूरे, यानी अड़तालीस आवर, अड़तालीस आवर में। अब ध्यान से सुनना आप कि जब रविवार दोपहर को तीन बजे घड़ी की सुई पांच मिनट पीछे थी, ठीक है, और जब मंगलवार दोपहर तीन बजे उसने समय बताया तो तीन मिनट वो आगे हो गई। तो आप मुझे बताओ कि जो इन अड़तालीस घंटे में जो घपला हुआ है समय का आगे पीछे का, वो कितना घपला हुआ है, यानी आठ मिनट आगे हुई है सुई, आठ मिनट आगे होगी तो उसने पांच मिनट पीछे वाले कट गए आगे से, और तभी तो तीन मिनट आगे रहेगी वो, यानी कि अड़तालीस आवर में, अड़तालीस आवर में जो सुई है वो आठ मिनट आगे हुई है, आठ मिनट आगे, ठीक है। मुझे निकालना कितना है कि पांच मिनट पीछे कब थी, यानी आठ मिनट आगे हुई है अड़तालीस घंटे में, तो मैं निकाल लूंगा छह घंटे में, छह घंटे में वो एक मिनट आगे हो रही थी, अब आप कहो जी आपने छह ही क्यों लिखा? मैंने इसलिए छह लिखा क्योंकि मुझे इधर एक लाना था, ठीक है, मुझे इधर एक लाना था, एक अट्ठे आठ, छह अट्ठे अड़तालीस, यानी एक मिनट सुई अगर मैं आगे करता हूं, अगर मैं एक मिनट सुई आगे करता हूं तो फिर छह घंटे लग रहे हैं मुझे आगे करने में, और मुझे आगे कितनी करनी है? पांच मिनट, भाई तभी तो एग्जैक्ट समय आएगा। तो अगर मैं पांच मिनट आगे करता हूं, पांच मिनट आगे करता हूं तो मुझे घंटे कितने चाहिए? तीस घंटे। यानी ये जो घड़ी पांच मिनट पीछे थी, अगर मैं इन इसको आगे करता हूं पांच मिनट कवर करने के लिए, तो मुझे तीस घंटे बाद समय करना पड़ेगा। तीस घंटे सही समय बताना पड़ेगा, तो तीस घंटे लिखे हैं हमारे ये यहाँ पे, तीस घंटे किस में जोड़ेंगे? रविवार दोपहर तीन बजे में। अब आपको मैं यहां लिखता हूं ब्लू पेन से, जिससे कि आप देख सको कि संडे कितना समय था भाई, थ्री पी एम में आपको कितने आवर जोड़ने हैं? तीस घंटे। देखो अगर आप चौबीस घंटे जोड़ते हो तो सिंपल संडे थ्री पी एम से मंडे थ्री पी एम हो जाएगा। मंडे थ्री पी एम में फिर आपको छह घंटे और जोड़ने पड़ेंगे, तो क्या आंसर आएगा इसका? यहां पे लिखता हूं, दिख रहा होगा, हाँ, Monday nine P M, Monday nine P M बोल दो या सोमवार रात के नौ बजे बोल दो। हो गया क्लियर सवाल? जिनको नहीं हुआ, अब, अब एक बार सॉल्यूशन मैंने लिख दिया है, अब आप समझने की कोशिश करना। इसने हमसे बोला कि रमेश की घड़ी रविवार को दोपहर तीन बजे सही समय से पीछे थी, ठीक है, यानी अगर मैं सही समय पूछूं तो मुझे क्या होता कि पांच मिनट पीछे हो गई है। अब ये पांच मिनट आगे कितने घंटे बाद कवर होगी, पहले तो वो घंटे निकालने पड़ेंगे। और मंगलवार को दोपहर तीन बजे सही समय से तीन मिनट आगे थी, यानी उसने रविवार दोपहर तीन बजे से ट्यूसडे दोपहर तीन बजे तक अड़तालीस घंटे कवर किए, और इस अड़तालीस घंटे में उसने आठ मिनट का घपला किया, यानी आठ मिनट आगे हुई, तभी तो पांच मिनट तो इससे कट गई, तभी तो तीन मिनट आगे थी, टोटल टोटल आठ मिनट आगे हुई, पांच से पांच कट गया, तो अड़तालीस घंटे बाद तीन मिनट सुई आगे थी, यानी आठ मिनट मैंने आगे इसलिए लिखा है यहाँ पे। तो मुझे क्या करना था, मुझे एक मिनट निकालना था, इसलिए फिर मैंने छह घंटे का निकाल लिया, जिससे कि कैलकुलेशन आसान हो जाए। तो छह घंटे में एक मिनट आगे हो गई, मुझे आगे कितनी करनी है, पांच मिनट, तो मैंने पांच मिनट आगे किया, कितने घंटे लगेंगे उसको, तीस घंटे में लगेंगे पांच मिनट आगे करने के लिए। तो संडे दोपहर तीन बजे सही समय है, अगर मैं तीस घंटे जोड़ दूं, क्योंकि तभी तो पांच मिनट आगे होगी, तो मुझे एग्जैक्ट जो राइट समय होगा वो मिल जाएगा। तो संडे दोपहर तीन बजे से चौबीस घंटे यानी मंडे दोपहर तीन बजे, और छह घंटे आप और जोड़ दो, तो मंडे दोपहर तीन बजे में जब आप छह घंटे और जोड़ोगे तो आंसर क्या आएगा कि मंडे रात के नौ बजे, यानी सोमवार नौ बजे रात में वो ठीक समय दिखाएगी।
ठीक है, अब तो नहीं है कोई सवाल, खत्म। अच्छा, अब देखो क्लॉक चैप्टर मैंने आपका पहली क्लास ली थी और सेकंड क्लास ली। सेकंड क्लास में क्लॉक चैप्टर पूरा फिनिश हो गया है। अब इसकी आपको पीडीएफ दोनों की मर्ज करके एक पीडीएफ मिल जाएगी क्लॉक की, तो आप उसको प्रैक्टिस करिएगा एक बार। और इसके बाद अब मैं चैप्टर शुरू करूंगा नंबर सीरीज, क्योंकि जो पहली क्लास हुई थी वो सिर्फ इंट्रो था। अब मैं नंबर सीरीज शुरू करूंगा और बहुत उसमें अच्छे अच्छे तगड़े सवाल करेंगे और बिल्कुल बेसिक से उसमें कराऊंगा। तो आप सभी लोग आइएगा, इस क्लास को आप पढ़िएगा अच्छे से और बिल्कुल आप ये लोग सिलेबस कैसे होगा, मैं बाकायदा चैप्टर वाइज सेक्शन वाइज बहुत सीक्वेंस से सारा सिलेबस कराऊंगा, बस आप पढ़ते रहिए मन लगा के, ठीक है। और अभी कुछ रिकॉर्डेड क्लास है तो उसकी टाइमिंग 2:30 पी एम है, उसके बाद लाइव क्लास लगेगी अभी तो उसकी टाइमिंग डिफरेंट हो जाएगी, वो आपको मैं, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको उसमें नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो विदा लेता हूँ आपसे, ध्यान रखिएगा अपना, बाय बाय, थैंक यू।